हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत ही खुश हैं, मस्त हैं और मन लगाकर तो पढ़ ही रहे हैं, इसमें कोई दौरा नहीं है। मैं पूनम प्रजापत कक्षा 11वीं में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। बेटा जल्दी से आओ, फटाफट क्लास को ज्वाइन करो और जल्दी से बता दो कि आप लोग सब कैसे हैं, है ना। जरूरी है, पहला प्रश्न का आंसर आता तभी दूसरा प्रश्न होता है, है ना बेटा। हाँ, तो जरूर जल्दी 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 फटाफट क्लास को ज्वाइन कर लो ताकि हम आज सेकंड चैप्टर अपना जो है उसको शुरू कर सकें इन One shot. ठीक है, कुछ बातें जो हर चैप्टर में ध्यान में रखी जाती है वो यहाँ पर भी ध्यान में रखी जाती है कि किस तरह से पढ़ना है, क्या करना है। तो वो बेसिक चीज़ें चैप्टर को पढ़ाते पढ़ाते मैं इन सब बातों को भी आपके साथ शेयर करती रहूँगी कि कौन सा टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ना है, किस पर ध्यान देना है और कहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चन आना है। तो आप लोगों को लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहना होगा, ये तो प्रॉमिस करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक लास्ट तक नहीं देखोगे तब तक चीज़ें क्लियर भी नहीं होती है, है ना। ज़रूरी है, जिस बच्चा स्टार्टिंग से एंड तक देखता है उसके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं। ये मेरा तुमसे प्रॉमिस है, जैसा तुम मुझे प्रॉमिस कर रहे हो मैं मैं भी कर रही हूँ। ठीक है, तो जल्दी से फटाफट आ जाओ और जल्दी से क्लास को ज्वाइन करके शेयर कर दो अपने दोस्तों में, ताकि वो बच्चे भी इम्पॉर्टेंट क्लास को देख सकें। यानी कि ये चैप्टर जो है वो आपके एग्जाम की दृष्टि से ही बनाया जा रहा है एज ए One shot, ताकि आप लोग अच्छे से इसको कवर कर सकें, राइट। तो चलें शुरू कर लेते हैं आज की इस अमेजिंग सी क्लास को। अपन करने वाले हैं आज अपना सेकंड चैप्टर परमाणु संरचना। वैसे तो इसको एक लाइन में पिरोना बहुत मुश्किल है क्योंकि इसमें बहुत सारे उतार चढ़ाव है, यानी ऐसे टॉपिक्स हैं, बट फिर भी हम इसको लिंक करके ही पढ़ेंगे ताकि आपको इजी समझ में आए। और सेकंड बात जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो क्या कि ये चैप्टर जो है वो आपको 12th में फिजिक्स में भी पढ़ना है, तो जिसको भी फिजिक्स हार्ड लगती है तो उसका आज ये चैप्टर वहाँ वाला भी कवर हो जाएगा 12वीं के लिए भी। तो प्लीज़ अच्छे से पढ़ना, ठीक है। तो शुरू कर दें फटाफट, एक बार थम्स अप भेजो और क्लास को लाइक शेयर कर दो। चलते हैं, शुरू करते हैं। आज हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस पर आ जाते हैं। यानी हम सबसे पहले परमाणु क्या है और उसके बारे में अवपरमाणुक कण, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्या होते हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। इलेक्ट्रॉन की खोज और इसी के अंदर अपन देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन सबकी खोजें देखेंगे। कैथोड किरणें क्या होती है, परमाणु के मॉडल्स किस किस ने दिए थे, थॉमसन, रदरफोर्ड, बोहर, जिसने भी दिए हैं सारी चर्चा की जाएगी। फिर आता है जब परमाणु हो गया तो परमाणु से किरणें निकलती है, विकिरणें निकलती है, उन परमाणु में जो विकिरणें निकलती है उन्हें क्या कहते हैं वो पढ़ेंगे। फिर उनसे क्या बनता है, एक लाइन स्पेक्ट्रम्स बनते हैं। हाइड्रोजन जो मोस्ट ऑफ इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वो जो एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाता है, किस तरह से पढ़ना है, किस तरह लिखना है, लास्ट तक जुड़े रहोगे तो पता चल जाएगा। क्वांटम संख्याएं, जहां से भी क्वेश्चन डेफिनेटली आना है। परमाणु कक्षक और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, that is very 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 important, last but not the least. Clear, बात समझ में आई? आज हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, प्लीज अच्छे से इस चीज को देखना ताकि आपको पता चल जाए कि हमें लास्ट तक वीडियो क्यों देखना है। ओके, चलो आ जाओ जी, चलते हैं आगे। अब शुरू करते हैं अपन आज का टॉपिक। बेसिकली आपको जो टॉपिक पढ़ना है वो क्या है। सबसे पहले आपको इलेक्ट्रॉन की खोज, डिस्चार्ज ट्यूब का प्रयोग, यानी कि परमाणु क्या होता है हम सब जानते हैं, अब बोर भी हो चुके होंगे कि वह सूक्ष्मतम कण जिसे विभाजित नहीं किया जा सकता है वो परमाणु होता है। फिर अदर डाल्टन आया, उसने कहा विभाजित हो जाता है, अपरमाणविक कणों में टूट जाता है। कॉमन थिंग नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, तो बार बार वहीं आते हैं, मुद्दे की बात पर आते हैं कि हमें क्वेश्चन कहाँ से आता है और हमें क्या पढ़ना चाहिए, राइट। तो हमें सबसे पहले अपरमाणुक कण अपना इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीनों के बारे में डिस्क्राइब करूंगी मैं जितना एग्जाम के लिए आवश्यक है, राइट। तो सबसे पहले हम देखेंगे इलेक्ट्रॉन की खोज किस माध्यम से हुई थी। तो सबसे पहले प्रयोग द्वारा बताया गया कि इलेक्ट्रॉन की खोज डिस्चार्ज जो ट्यूब है आपकी, उसको यूज करके बताया गया था। सन अठारह सौ वन एट सेवन नाइन में विलियम क्रुक्स ने कम दबाव पर गैसों के माध्यम से बिजली के संचालन का अध्ययन किया था, यानी कि बिजली का संचालन कैसे होता है, इलेक्ट्रिसिटी हमें कैसे मिलती है, उसके बारे में चर्चा हुई थी। उन्होंने एक डिस्चार्ज ट्यूब में प्रयोग किया जो लगभग 60 सेंटीमीटर लंबी बेलनाकार कठोर कांच की ट्यूब है। इन दोनों सिरों पर सील कर दिया गया और दो धातु इलेक्ट्रोडों से सुसज्जित किया गया है, जैसा कि चित्र 2.1 में दिखाया गया है। डन, बात समझ में आ गई होगी। तो 2.1 में दिखाया गया है क्या? कुछ नहीं, आपको एक निर्वातित कांच की नली लेनी है, जिसे निर्वातित करने के लिए एक वैक्यूम पंप भी लगाया गया है। ठीक है, क्या लगाया गया बेटा? एक वैक्यूम पंप भी लगाया गया है और उसके बाद में दो छड़े लगा दी गई है। और ये जो छड़े हैं आपका, एक तो क्या है भाई कैथोड, एक क्या है राजा एनोड है। डन है, यानी आपको एक कांच की नली लेनी है, उसमें एनोड कैथोड लगा देने, दो धातु की छड़ लगा देनी है और उन्हें एक वायर से जोड़ देना, और वो वायर जो है एक बैटरी से जोड़ दिया जाता है। यानी दो वायर जो होते हैं वो एक बैटरी से जुड़े हुए हैं, या यूं भी कह सकते हैं कि एक बैटरी जिससे दो वायर निकल रहे हैं, एक प्लस चार्ज का एक माइनस चार्ज का, एज वेल एज जैसे कि अपन कोई भी सेल लेते हैं तो उसमें एक ग्रीन और एक रेड वायर लेते हैं, राइट, और उसको उसके ऊपर लगाते हैं तो आप देखते हैं कि वो बल्ब जलने लग जाता है। ऐसा ही तो होता है। तो सेम थिंग, तो यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर अपन ने क्या लगा दी, हाई वोल्टेज की एक बैटरी लगा दी है।
अब हम क्या देखते हैं, अब हम देखते हैं कि दो धातु को सूचित कर दिया, अब इसमें प्रयोग क्या होता है। तो इसमें क्या लिखा गया है, ध्यान से समझना कि सबसे पहले तो ये कह रहा है कि गैसों से इसे निर्वाहित कर दे, निर्वाहन यानी कि इसके अंदर कुछ भी नहीं है, गैस, गैसें हैं ही नहीं, ये क्या है, निर्वातित है। और उच्च वोल्टेज पर इसको अपन क्या करते हैं, देखा जाता है। बहुत ही कम दबाव से निकलने वाली गैस समायोजित किया जा सकता है। जब इलेक्ट्रोड पर पर्याप्त उच्च वोल्टेज लागू किया जाता है तो यूट्यूब में नकारात्मक इलेक्ट्रोड से सकारात्मक इलेक्ट्रोड तक जाने वाले कणों की एक धारा के माध्यम से धारा प्रवाहित की जाती है। क्या कह रहा है कि आप देखेंगे कि अपने पास क्या होता है, जब यहाँ से क्या होता है, जब धारा का प्रवाह हो रहा है तो धारा का प्रवाह जो होता है वो प्लस से माइनस होता है धारा का प्रवाह, और इलेक्ट्रॉन का प्रवाह माइनस से प्लस की ओर होता है। हाँ या ना, हाँ या ना बेटा। जब धारा का प्रवाह और इलेक्ट्रॉन का प्रवाह देखा गया तो कुछ ऐसा समझ में नहीं आया था, बस यहाँ पर एक अपने ने प्लेट लगा दी और यहाँ से कुछ कण आते हुए नजर आए, और वो कण क्या चार्ज के थे, तो ये देखा गया कि कण आ रहे हैं एनोड की ओर। एनोड क्या है, प्लस चार्ज है। अगर कण आपके एनोड की ओर आकर्षित हो रहे हैं यानी कि विपरीत चार्ज वाले दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, तो माइनस चार्ज आएगा तभी तो प्लस की ओर आ रहा है भाई। तो कहा गया जो कण एनोड से चलकर कैथोड की ओर आए थे वो ऋणावेशित थे। क्या थे भाई, ऋणावेशित थे। उन्हें कैथोड किरणें या कैथोड विकिरण कण भी कहा जाता है, बिकॉज वो कैथोड से निकला था। It's a very very important. Cathode किरणें किसे कहते हैं, जो ऋणावेशित कण एक ही क्या करते हैं, एक ही दिशा में संचरित होते हैं, गमन करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं क्या, कैथोड किरणें कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आई है ना? जल्दी बताओ जल्दी, डन है, ओके जी। चलिए अब आते हैं कैथोड किरणों के गुण। It's a very important, 2 marks का क्वेश्चन आता है, जरा ध्यान कर लेना, 2 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है जी। कैथोड किरणें सीधी रेखा में चलती है। कैथोड किरणें हमेशा सीधी रेखा में, अगर आपने कोई बीच में पर्दा डाल दिया तो अब वो वहां से गुजर नहीं सकती है। जैसे ध्वनि तरंगे हैं, वो क्या करती हैं, सीधी रेखा में गमन नहीं करती है, इसीलिए तो आप रूम में बोलते हैं, पास वाले रूम में सुन जाता है। बट प्रकाश की किरणें क्या होती है, सीधी रेखा में गमन करती है, इसीलिए रूम में बैठा हुआ व्यक्ति पास वाले रूम में बैठा हुआ व्यक्ति नहीं देख सकता है कि वो कौन बैठा है। सही है। तो प्रकाश क्या है, प्रकाश की किरणें क्या होती है, सीधी रेखा में गमन करती है, एज वेल एज आपकी कैथोड किरणें भी सीधी रेखा में गमन करती है। कैथोड किरणें कैथोड से प्रारंभ होकर एनोड की ओर बढ़ती है।
सही बात है भाई। और कैथोड से ये स्वयं दिखाई नहीं देती है, लेकिन इनके व्यवहार को कुछ प्रकार के पदार्थों यानी कि फ्लोरोसेंस और फास्फोरेसेंस की मदद से देखा जा सकता है। उनके संपर्क में आने पर चमकने लगते हैं। जैसे मैंने कहा ना, एक पर्दा लगा देते तो वो पर्दे पे एक पदार्थ का लेपन होता है। वो लेपन किसका होता है? फ्लोरोसेंस और फास्फोरेसेंस। जैसे ही कोई आवेशित कण उस पर गिरता है तो वो चमकना शुरू कर देते हैं। इट मीन्स हमें यह एहसास हो जाता है, हमें यह अनुभव हो जाता है कि हाँ यहाँ पर कोई ना कोई कण आपतित हो रहा है। डन, चलते हैं आगे। यहाँ तक बात समझ में आई तो एक बार थम्स अप जरूर भेजेंगे। चलते हैं आगे। आगे है कैथोड किरणों के गुण बताइए। कैथोड किरणों, कैथोड किरणों के गुण क्या होते हैं? जैसे अपन ने पढ़ा वही गुण कंटिन्यू करते हैं। तो फोर्थ गुण कह रहा है कैथोड किरणें ऋणात्मक आवेशित होती है। It's a very good point जो याद रखना है। जब धातु प्लेटों की एक जोड़ी की <coughs> मदद से कैथोड किरणों पर विद्युत क्षेत्र लगाया जाता है तो इन्हें सकारात्मक प्लेट की ओर विक्षेपित किया जाता है, जो नकारात्मक चार्ज की उपस्थिति का संकेत देता है। कैथोड किरणों की विशेषताएं इलेक्ट्रोड की सामग्री और कैथोड यूट्यूब में, सॉरी, कैथोड रे ट्यूब में मौजूद, कैथोड रे ट्यूब यानी कि निर्वातित जो ट्यूब है उसमें प्रकृति पर निर्भर नहीं करती है, गैस की प्रकृति पर निर्भर नहीं करती है। कैथोड में मौजूद गैस की प्रकृति पर निर्भर क्यों नहीं करती है? क्योंकि वहां गैस है ही नहीं भाई। और सेकंड बात, अगर गैस भर भी दी तो ऐसी जो, जो निष्क्रिय हो, अगर आपने सक्रिय ले ली तो, तो रिएक्शन कर जाएंगे, रिएक्शन करके आगे तक जा ही नहीं पाएगा, वो कण आगे एनोड तक पहुंच ही नहीं पाएगा। इसलिए या तो निर्वातित लो या अक्रिय गैस लेनी चाहिए। ठीक, बात समझ में आ गई। चले आगे, ओके डन। चलते हैं अगला, इलेक्ट्रॉनों के लिए चार्ज या द्रव्यमान अनुपात का निर्धारण, यानी कि ई अपॉन एम का निर्धारण कैसे होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश और उस इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान किस तरह से व्यक्त किया जाता है। जे थॉम्सन ने पहली बार प्रायोगिक तौर पर इलेक्ट्रॉनों के लिए चार्ज द्रव्यमान अनुपात को अनुपात कहा जाता है। इसके लिए उन्होंने विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करने के लिए डिस्चार्ज ट्यूब को छोड़कर इलेक्ट्रॉन की किरण को कैथोड किरणों के रूप में प्रस्तुत किया। यानी कि अगर आप ई बटा एम की बात, इल्म है ना, ई बटा एम की यदि आप बात करते हैं, ई बटा एम की यदि आप बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन पर आवेश और उसके द्रव्यमान का अनुपात की यदि आप बात करते हैं, तो वहां पर ये क्या कहता है कि विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र से इन्हें प्रभावित किया जाता है। यानी कि जब हम लोग कोई भी आ, मैं यूं कह दूं कि जब भी कोई अपन धारा का प्रवाह कर रहे हैं तो कोई ना कोई कण तो कैथोड से एनोड या एनोड से कैथोड की ओर मूव करेगा, लेकिन वो मूव करते वक्त यदि आपने कोई बाहरी क्षेत्र लगा दिया, विद्युत क्षेत्र यानी वोल्टेज हाई कर दिया, चुंबकीय क्षेत्र लगा दिया, तो क्या उनमें क्या होता है, वेरिएशन आता है, क्या आप वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर यही बात की जा रही है कि कैथोड किरणों के रूप में इन्हें प्रस्तुत डिस्चार्ज रूप में जब देखा तो इन्हें कैथोड से एनोड की ओर गमन करते हुए देखा और इन कैथोड किरणें कहते हैं। एक दूसरे के साथ इलेक्ट्रॉनों द्वारा अपनाए गए पथ पर लंबवत कार्य करती हैं, यानी कि ये बातें तो वैसे तो बेसिकली आगे बताऊंगी, बट आ गया है तो फिर भी बता देती हूँ कि जब दो क्षेत्र एक साथ हो तो एक दूसरे के हमेशा लंबवत होंगे। विद्युत क्षेत्र ऐसे जा रहा है तो चुंबकीय क्षेत्र यूं जाएगा, समझ गए, यानी एक दूसरे क्या रहेगा, लंबवत रहता है। बात समझ में आई? हमेशा हमेशा हमेशा। थॉम्सन के अनुसार विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में कणों अपने पथ से विचलन की मात्रा निम्न कारकों पर निर्भर करती है। यदि आपने कोई भी कण जा रहे हैं, धारा प्रवाह जब हो रहा है, एक कैथोड से एनोड की ओर जा रहे हैं और आपने क्षेत्र विस्थापित कर दिया तो क्या, तो कैसा, कौन सा कारक उस पर निर्भर करता है। तो कहा है कि कण पर आवेश का परिमाण जितना अधिक होगा, विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र के साथ संपर्क उतना ही अधिक होगा। इस प्रकार विक्षेपण अधिक होता है। कण का द्रव्यमान, कण जितना हल्का होगा विक्षेपण उतना ही अधिक होगा। तो इसे अपन ने क्या देखा है, इस तरह का एक अपने पास क्या था और यहाँ पर अपन ने क्या कर दिया, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र आरोपित कर दिए थे, याद होगा है ना। तो यहाँ से जब किरणें जाती हैं तो यहाँ पर एक हाई वोल्टेज लगा दिया। अब यहाँ से किरणों को देखा तो यहाँ से ये क्या हो जाते हैं, इस तरह से तीन कण दिखाई देते हैं, ए बी और सी। ठीक बात है। अब विद्युत क्षेत्र विद्युत क्षेत्र भी हो सकता है और चुंबकीय क्षेत्र भी हो सकता है, है ना। तो विद्युत क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र लगाने पर माइनस, यदि कण माइनस की ओर जा रहा है तो और प्लस की ओर आ रहा है तो नीचे की तरफ, और उदासीन है तो वो क्या हो जाते हैं, सीधी रेखा में गमन कर जाते हैं। तो इस प्रकार का विचलन आपको दिखाई देता है। ठीक बात है। चले तीन बिंदु समझ में आ गए। अगर वो माइनस चार्ज है तो ऊपर की ओर जाएगा, प्लस चार्ज है तो नीचे की ओर आएगा, और उदासीन है तो सीधी रेखा में चला जाएगा। ये कणों के बारे में बताया जा रहा है। तो बता तो दिया, जितना अधिक होगा चुंबकीय क्षेत्र के साथ संपर्क में उतना ही अधिक होगा, इस प्रकार विक्षेपण अधिक होता है। कण का द्रव्यमान, कण जितना हल्का होगा विक्षेपण उतना ही ज्यादा होता है। चुंबकीय क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनों का उनके मूल पथ से विक्षेपण बढ़ जाता है। It's a normal thing, ज्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। चलते हैं आगे। विद्युत क्षेत्र की चुंबकीय क्षेत्र की ताकत पर इलेक्ट्रॉन द्वारा देखे गए विक्षेपण की मात्रा का सटीक माप थॉम्सन ने एक प्रस्तुत किया, जिसमें ई बटा एम ई, एक इलेक्ट्रॉन का आवेश और उसी इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान के लिए उन्होंने इस वैल्यू को वेरीफाई किया, जिसे आपको याद रखना है। और यहाँ पर एम ई इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान केजी में और ई इलेक्ट्रॉन पर आवेश कूलाम में प्रदर्शित किया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम किताब में वो निकाला हुआ भी दे रखा है, हम लोग वैसे नो, एग्जाम में डायरेक्ट पूछता है थियोरेटिकल क्वेश्चन, ई बटा एम को कैसे प्रदर्शित किया गया था, तो आप डायरेक्टली ये वैल्यूज इस तरह से रख के आएंगे। अभी बहुत समय नहीं है जहां पर हम पूरा डिटेल में, अगर आपको यही चीज डिटेल में पढ़नी है तो आप इसी चैनल पर आपको सेकंड चैप्टर मिल जाएगा Chemistry का पूरा डिटेल में, है ना। लेकिन अगर शॉर्ट में पढ़ना है तो क्या पढ़ना है और क्या इंपॉर्टेंट है, बस वही, इससे ज्यादा कुछ नहीं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी सभी को। एक बार thumbs up, okay thank you. चलो आ जाओ, इलेक्ट्रॉन पर चार्ज। अब इलेक्ट्रॉन पर चार्ज, वैसे तो इलेक्ट्रॉन पर चार्ज देखा गया था कि अगर माइनस चार्ज की ओर जाते हैं तो क्या होता है, तो इस प्रकार चार्ज निकालने के लिए वैल्यू दी गई है ना, ई बटा एम ई की वैल्यू निकाल दो, है ना। ई पर आवेश, ई बटा एम की वैल्यू आपने 1.7 निकाली थी अभी, और 1.6 पर आवेश होता है, 1.7 इस पर द्रव्यमान होता है, तो दोनों का वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, 9.1, हाँ या ना। ये एक्चुअल में एक इलेक्ट्रॉन का क्या है भाई, द्रव्यमान है। ठीक है राजा, बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को, हाँ या ना, जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी, यस और नो। इलेक्ट्रॉन पर आवेश की यदि मैं बात करूं तो ये क्या है, एक बटा एक इलेक्ट्रॉन का आवेश 1.6 और इसका 1.7 अभी मान निकाला था, दोनों को कैलकुलेट करोगे तो ये क्या है, एक्चुअल में वन इलेक्ट्रॉन का क्या है भाई, द्रव्यमान है। क्लियर है, बात समझ में आ गई होगी। डन, यस और नो। जल्दी जल्दी, कई बार मैंने देखा है, कई बार बच्चे बोलते रहते हैं ना, मैम यस और नो बोलते हो आप, यस और नो बोलते हो, हैं, हाँ यस और नो कैसे मैम। अरे भाई यस और नो तो पूछना पड़ता है ना, ऐस कैसे चलेगा, हैं, नहीं समझ में आया तो नो बोलो, समझ में आया तो यस बोलो। और बेसिकली अगर कोई पढ़ा रहा है तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि समझ में ना आए, पर हम कितनी शिद्दत से पढ़ रहे हैं वो ज़्यादा मैटर करता है। आप कितना मन लगा के सुनते हैं, आप कितना मन लगा के पढ़ते हैं। वो कहते हैं ना, शिक्षा एक ऐसा वृक्ष है जो मन में उगता है, मस्तिष्क में पलता है और शब्दों में फलता है। समझ नहीं इस बात की क्या सार्थकता है, ये बात क्या कहना चाहती है? कहती है कि मन में जब सजगता आएगी कि हमें पढ़ना है, तो वहां से शुरू होके वो मस्तिष्क में जाकर के शुरू हो जाएगा पढ़ने का सिलसिला, ग्रोथ करना शुरू करेगा। और उसके बाद में जब आप बोलेंगे तो लोग उससे जज करेंगे कि आप शिक्षित हैं या नहीं। कहते हैं ना, व्यवहार बहुत मैटर करता है। इसीलिए बेटा शिक्षा, इसीलिए कहते हैं शब्दों से शिक्षा फलती है। फलती क्यों है? क्योंकि आप जैसा व्यवहार करोगे उससे आपकी गुणवत्ता या गुणों का बखान होता है। तो राइट, तो अच्छे से पढ़ोगे ना, है ना, 11th में पढ़ोगे, फिर 12th में टॉप करोगे, स्टेट मेरिट आएगी, है ना, फिर आपका नाम ऊपर ऊपर हेडिंग में आएगा कि इस बच्चे का नाम जो है वो स्टेट मेरिट में प्रथम आया है।
ऐसे तो ऐसा करने के लिए पढ़ना तो पड़ेगा ना, है? और पढ़ने के साथ साथ एक मन में एक संकल्प हमेशा रखना चाहिए, है ना? क्या संकल्प? कि मैं पढ़ूंगा और मैं पढ़कर उन सब लोगों के जीवन में रोशनी भरूंगा जो लोग अपने जीवन को सही तरीके से जीने में असमर्थ है। असमर्थ वो है जैसे वो विकलांग है, है ना, कोई अपाहिज है, कोई मानसिकता से बीमार है, जो अपने हाथ से खा नहीं सकता है, खुद बेड से उठ नहीं सकता है, ऐसे लोगों के बारे में करूंगा। जिस दिन तुम्हारा ये भाव आ गया ना मन में, बच्चों कसम से तुम्हारा ग्रोथ शुरू हो जाएगा। अब आप में से कई बच्चे ये सोच रहे होंगे कि मैम अभी हम तो छोटे हैं, अब हमें ये सब बातें क्यों सिखा रही हैं। कहते हैं कहावत कही है कि बचपन में ही क्या डालो, गुण डालो, बुढ़ापे में नहीं सीखेगा वो, तो बचपन में ही सिखाओ, तभी जाके वो आगे उस चीज को। अच्छा, इस पर एक एग्जाम्पल देते हैं, चलो अब बात कर ही ली तो कर ही लेते हैं, है ना, पढ़ तो रहे हैं काफी देर से, अब थोड़ा सा एक बात की चर्चा कर लेते हैं। अच्छा, आप में से ए बी सी डी कितने बच्चों को याद है? जल्दी बताओ। बचपन में पढ़ी थी ना ए बी सी डी, है ना, और वही नाइन्थ की पढ़ाई किस किस को याद है? कितनी याद है? पूरी याद है? पर ए बी सी डी, क ख ग ड़, बारह खड़ी किस किस को याद है? ऑलमोस्ट सबको याद है। ऑलमोस्ट आप कमेंट में भी थम्स अप में लिखवाऊं तो ऑलमोस्ट सबको याद होगी। बारह खड़ी सबको याद है, क ख ग ड़ सबको याद है, लेकिन नाइन्थ की पढ़ाई आप में से कई बच्चे नहीं याद होगा। क्यों? क्योंकि वो बचपन में सीखा था। तो बचपन में सीखी हुई चीजें हमेशा याद रहती है, इसलिए अभी से अपने जीवन में उतारो चीजों को, तब अपने आप हम चीजों को करना आगे अपने आप वो चीजें याद रहना शुरू हो जाएगी। करोगे प्रॉमिस? ओके, चलो आ जाओ। बोर हो गए, मैं सोचा बोर हो गए होंगे, चलो थोड़ी बात कर लेते हैं, चलो आ जाओ, अब चलते हैं आगे। तो ये कॉन्सेप्ट तो सबका क्लियर हो गया, चलते हैं आगे। अब आता है अगला क्या भाई, अब अगला आता है कि प्रोटॉन एनोड किरणों की खोज। प्रोटॉन क्या होता है? धनावेशित कण है, यह हम सब जानते हैं। उसे एनोड की खोज के रूप में दर्शाया गया क्योंकि anode positive charge as well as proton positive charge. Anode से कण निकला, फ्लोरोसेंस या फास्फोरेसेंस पे गिरा, चमका, पता चल गया कि ये पॉजिटिव चार्ज है क्योंकि वो नेगेटिव की ओर जा रहा है। दैट्स इट, राइट। अब इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। एट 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 सिक्स गोल्डस्टीन ने एक छिद्रित कैथोड का उपयोग करके डिस्चार्ज ट्यूब को संशोधित किया। दबाव कम करने पर उन्होंने एक नई प्रकार की चमकदार किरणों को कैथोड के छिद्रों से गुजारा। सेम थिंग जो हम बात कर रहे हैं, इन किरणों को धनात्मक किरणें या एनोड किरण या केनाल को केनाल किरणें नाम दिया गया। एनोड किरणें एनोड से नहीं बल्कि एनोड और कैथोड के बीच के स्थान से उत्सर्जित होती है। एनोड किरणें एनोड और कैथोड के बीच के स्थान से क्या होती है, उत्सर्जित होती है, बिकॉज ऑफ वहां पर आपने एक पर्दा लगा दिया है, ये भी सीधी रेखा में गमन करती है, वहां आपने पर्दा लगा दिया, पर्दा लगा दिया क्या हो गया, पर्दा जैसे ही लगाया, लगाने से वहां पर वो टकराई, चमकी, तो पता चल गया कि कौन सी किरणें उत्पन्न हो गई है भाई, एनोड किरणें। क्लियर? ओके, कितना इजी है देखो, है ना। चलो जी, एनोड किरणों के गुण। अब इनके गुण कैसे, जैसे कैथोड किरणों के गुण थे वो सीधी रेखा में चलती है, इधर उधर नहीं चलती है, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र आने पर वो विचलित हो जाती हैं। सेम थिंग यहाँ पर भी है। एनोड किरणें बनाने के लिए कणों पर धनात्मक आवेश ई डिस्चार्ज ट्यूब गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है। वहां पर वो गैस की प्रकृति पर निर्भर नहीं कर रहा था, रिमेम्बर दिस। अभी याद है, अभी क्लियर है, डन। तो अब ये कह रहे हैं कणों का आवेश और द्रव्यमान अनुपात गैस की प्रकृति पर निर्भर करता है सब, जिससे ये उत्पन्न होते हैं। कुछ धनात्मक आवेशित कण विद्युत आवेश की मूलभूत इकाई का गुणक धारण करते हैं। चुंबकीय और विद्युत क्षेत्र में इन कणों का व्यवहार इलेक्ट्रॉन कैथोड किरणों के विपरीत होता है। ठीक बात है। चुंबकीय या विद्युत क्षेत्र में इन कणों का व्यवहार इलेक्ट्रॉन या कैथोड किरणों के विपरीत होता है। कैथोड किरणों के विपरीत होगा ना भाई, सिंपल सी बात है। क्यों होगा? कि वो वो ऋणावेशित है, ये धनावेशित है, विपरीत व्यवहार तो होगा। यानी कि वो जो प्लस नेगेटिव चार्ज था तो ऊपर जा रहा था, पॉजिटिव चार्ज था तो नीचे आ रहा था, तो वो अब अपोजिट डायरेक्शन में वर्क करना शुरू कर देंगे। It's a simple thing, done. तो यहाँ से क्वेश्चन केवल गुणों के बारे में पूछा जाएगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं। तो आप ध्यान कर लेना, दो मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो अच्छे से इसको नोट कर लेना। अब आता है बेसिकली प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्या होते हैं। प्रोटॉन क्या होता है? धनावेशित कण होता है। न्यूट्रॉन क्या होता है भाई? उदासीन कण होता है, जिस पर चार्ज क्या होता है 1.6, द्रव्यमान 1.6 और आवेश 1.602। क्लियर? 1.7 बोलते हैं वहां पर हम ई बटा एम का मान जो प्रोटॉन के लिए दिया है, और बेसिकली बोलो तो 9.1 था। घूमना नहीं इन सब चीजों में। अब तटस्थ कण, इनकी खोज चैडविक ने 1932 में की थी। बेरिलियम की पतली चादरों की बमबारी से उन्होंने देखा था और उन्हें न्यूट्रॉन नाम दिया गया था। किससे निकाला गया था ये ध्यान देख लेना, अल्फा कणों की बमबारी से न्यूट्रॉन की खोज हुई थी। ये क्वेश्चन वन मार्क्स का पूछा जाता है कि अल्फा कणों से किसकी खोज हुई थी? न्यूट्रॉनों की खोज हुई थी। क्लियर है भाई, बात समझ में आई, हाँ या ना? Okay okay okay, clear clear clear. चलते हैं आगे।
अब ये पर, सबसे पहले कौन सा मॉडल, अब आते हैं। सबसे पहले अपन ने क्या पढ़ा, परमाणु, छोटा कण है, कण पर चार्ज क्या होते हैं, उसके मॉडल्स क्या थे वो देख लिए। अब जब परमाणु आया, उस पर अवपरमाणु कण आए, तो वो कण जो है वो किस तरह से विन्यासित है उस परमाणु के अंदर, क्या इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन ऐसे व्यवस्थित हैं, या पॉजिटिव कहीं है, नेगेटिव कहीं है, न्यूट्रॉन कहीं पर है, ये एग्जिस्ट करता है या नहीं। तो सबसे पहले मॉडल आया थॉम्सन का मॉडल, ठीक है। तो मॉडल पर रिसर्च हुआ, तो थॉम्सन ने क्या बोला, थॉम्सन ने कहा कि परमाणु एक धनावेशित गोला है, जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये क्या है, एक धनावेशित गोला है, और इस धनावेशित गोले पर ठीक वैसे ही इलेक्ट्रॉन व्यवस्थित होते हैं जैसे कि क्या, जैसे कि तरबूज में उसके बीज। इसे एक प्लम पुडिंग नाम से भी जाना जाता है। इस मॉडल को कौन से मॉडल के नाम से जाना जाता है, प्लम पुडिंग मॉडल के नाम से भी जाना जाता है। अभी थ्योरी में बात करेंगे, बट यहाँ पर बेसिकली आपको ये बात समझ में आ जानी चाहिए। डन, बात समझ में आई या नहीं, जल्दी जल्दी बताओ हाँ या ना। ठीक है जी, ओके, चलते हैं आगे। जे थॉम्सन ने प्रस्तावित किया कि एक, जे जे थॉम्सन ने क्या प्रस्तावित किया कि एक आईसीटी एट सेमी त्रिज्या के गोले के रूप में माना जा सकता है, जिसमें प्रोटॉन के कारण सकारात्मक चार्ज होता है और इसमें नकारात्मक चार्ज वाले इलेक्ट्रॉन को आंतरिक निहित होता है। क्लियर है? यानी कि ये कहना चाहता है, इसको छोड़ दो भाई, है ना। अपन बात करते हैं कि परमाणु के लगभग सेमी एक सेंटीमीटर त्रिज्या के एक गोले के रूप में। वैसे तो हम सब जानते हैं कि त्रिज्या जो होती है, नाभिक की त्रिज्या और परमाणु की त्रिज्या में क्या ही होता है। परमाणु की त्रिज्या दस की घात माइनस दस और नाभिक की त्रिज्या दस की घात माइनस पंद्रह। क्यों? क्योंकि वो छोटा होता है और उसकी ज्यादा होती है। माइनस में जितना बड़ा उतना छोटा और माइनस में जितना कम, जितना कम उतना बड़ा। क्लियर हो गई? तो परमाणु त्रिज्या बड़ी होती है नाभिक की त्रिज्या से। ठीक बात है। इस मॉडल में परमाणु का धनात्मक आवेश वाले पुडिंग केक के रूप में भी देखा जा सकता है, प्लम पुडिंग, जो मैंने पहले ही बात बता दी है। चलते हैं आगे। इस मॉडल के अनुसार परमाणु का द्रव्यमान परमाणु पर समान रूप से फैला हुआ माना गया है। परमाणु के थॉम्सन मॉडल की खामियां बताओ। थॉम्सन मॉडल जब आया तो उसमें कमियां क्या रह गई? तो कहा कि मॉडल परमाणु की समग्र तटस्थता को समझाने में सक्षम था। यह 1911 में रदरफोर्ड के द्वारा दिए गए प्रकीर्णन प्रयोगों के परिणामों को संतोषजनक ढंग से नहीं समझा पाया। यानी रदरफोर्ड ने कहा कि परमाणु अनिश्चित है और परमाणु को विभाजित नहीं किया जा सकता है, पर इसने भी तो कहाँ बताया, इसने भी तो एक गोला ही बताया और इलेक्ट्रॉन को वितरित कर दिया। अब ये एग्जिस्ट करता है या नहीं, इसके बारे में इसको पूछा गया तो साइलेंट हो गया, कुछ नहीं बोला। कहते हैं कि जिस जगह पर बोलना होता है वहां बोलना चाहिए, बट ये बोल नहीं पाया, बता नहीं पाया, जस्टिफाई नहीं कर पाया, तो मॉडल उसके ऊपर रिसर्च होना शुरू हो गया। खत्म हो गया था, फ्लॉप नहीं कह सकते हैं हम, क्योंकि हम इसे पढ़ते हैं, है ना। तो इसलिए रिसर्च जब आगे वापस बढ़ना शुरू हो जाती है, इसका मतलब इसमें अभी भी कुछ ना कुछ कमियां हैं जिस पर बात होनी चाहिए। ठीक बात है। तो कमियां क्या है कि परमाणु की समग्र तटस्थता यानी कि स्थिरता को नहीं समझा पाया। रदरफोर्ड के द्वारा जो प्रकीर्णन दिए गए थे उसके बारे में भी थॉम्सन नहीं बता पाया। चलते हैं आगे, रदरफोर्ड का कण प्रकीर्णन प्रयोग। अब रदरफोर्ड आया, रदरफोर्ड ने क्वेश्चन पूछे, जो क्वेश्चन पूछेगा वो उत्तर तो देगा ना भाई। आइए, तो क्या बोला इसने, इसने बोला कि प्रकीर्णन का प्रयोग, इसने क्या किया, एक सोने की पन्नी ली, उस पर अल्फा कणों की बौछार की और अल्फा कणों की बौछार में बीस हजार अल्फा कणों की बौछार करके देखा तो सब कण अपनी अपनी डायरेक्शन से इधर उधर इधर उधर हो गए। बस बीस हजार में से केवल एक कण ऐसा था जो अपने वापस जिस, जिस मार्ग से गया था उसी मार्ग से लौटकर आया, यानी कि 360 डिग्री, 180 डिग्री, सॉरी, 180 डिग्री रोटेट होकर के वापस आ गया। तो इस वजह से क्या कहा, अल्फा कणों की बौछार से कहा कि जो नाभिक है वो धनावेशित कण होता है। क्लियर, अल्फा पर पॉजिटिव चार्ज होता है। ठीक बात है, बात समझ में आई। तो ये यही लिख रहा है, सोने की पल्ली पर धातु पर बमबारी की किसकी, अल्फा कणों की, और गोलाकार फ्लोरोसेंट लगाकर स्क्रीन थी, उस पे स्क्रीन से कण टकराए, प्रकाश की एक छोटी सी चमक उसमें उत्पन्न हुई, तो आपको निम्नलिखित रूप से इसको अवकलित किया जा सकता है। तो ये रहा सबसे पहला आपके पास ब्लॉक ऑफ लीड, यानी कि धातु का एक पात्र है, धातु का एक स्रोत है, जिसमें से किरणों को एक किसमें से, छिद्र में से गुजारा, और यहाँ पर क्या लगी है, धातु की पन्नी लगी हुई है, इसमें से गुजारा, तो यहाँ थिन फॉइल ऑफ क्या भाई, गोल्ड की ये परत से टकराते हैं, टकरा करके अपनी दिशा में इधर उधर इधर उधर जा चले जाते हैं। मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं, अपने मार्ग से विचलित हो जाते हैं। केवल एक जो होता है वो अपने पथ से क्या होता है, एक जो होता है वो वापस रिटर्न लौट करे आता है, बाकी सब सीधे चले जाते हैं, कुछ अपने डायरेक्शन से हट जाते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी, यस और नो, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, हाँ या ना। डन, डन है जी, ओके ओके ओके, चलते हैं आगे। चलो जी, ये एक्सपेरिमेंट भी पूरा हुआ, अब चलते हैं आगे। अब ये क्या कहना चाहता, थोड़े निष्कर्ष हैं, इन पर बात कर ली जाए।
अधिकांश अल्फा कण बिना किसी विक्षेपण के पन्नी से गुजर गए, ठीक बात है। एक छोटा अल्फ, कुछ अल्फा कण छोटे कणों से विक्षेपित हो गए, बहुत कम पीछे की ओर विक्षेपित होते हैं, अर्थात 180 डिग्री पर क्या होते हैं, लौट कर आते हैं। अल्फा कण बिना किसी विक्षेप के पन्नी में से गुजर गए, इसीलिए परमाणु भी पर्याप्त खाली जगह होनी चाहिए। यानी कि नाभिक जो है, परमाणु जो है, उसके अंदर पर्याप्त खाली जगह है जिसमें से बहुत सारे कण निकल गए, बस एक कण जो है वो क्या हो गया, लौट कर आ गया। ये बात आपको पता है, मुझे पता भी है, क्योंकि आपने तो पूरा साल इस पर पढ़ लिया है, बट अभी जो मैं डिस्कशन कर रही हूँ वो पिन पॉइंट है चीजों के, ताकि ये चीजें तो आपको कतई नहीं भूलनी, कतई नहीं है कि छोड़ कर आओ, लिखनी ही लिखनी है। ठीक बात है, चलें आगे आओ। अब आता है अल्फा कणों का एक छोटा सा अंश छोटे कणों द्वारा विक्षेपित होकर के धनात्मक आवेश को कुछ मात्रा तक के संकेंद्रित करना होता है, जो कुछ धनावेशित अल्फा कणों को आकर्षित विक्षेपित करता है। अत्यंत छोटे भाग को नाभिक कहा गया है। परमाणु के कुल आयतन की तुलना में नाभिक का आयतन बहुत छोटा होता है। ठीक बात, कोई दिक्कत नहीं किसी को भी। ओके ओके ओके, चलते हैं आगे। चलो जी चलते हैं, समझ में आ गई बात। अब आता है रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल का परमाणु मॉडल। रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल क्या कहता है? परमाणु का धनात्मक आवेश और अधिकांश द्रव्यमान एक अत्यंत छोटे क्षेत्र में सघन रूप से केंद्रित था। परमाणु के इस अत्यंत छोटे भाग को रदरफोर्ड ने नाभिक कहा। सही बात है। रदरफोर्ड ने नाभिक क्यों कहा? छोटा सा भाग जिसके अंदर कुछ न कुछ आवेश तो निहित है, उदासीन तो नहीं है, बट वो छोटा सा कण है। ठीक है, नाभिक इलेक्ट्रॉन से घिरा हुआ है, सही बात है, ये नाभिक है और ये इलेक्ट्रॉन से घिरा हुआ है, चारों ओर गोलाकार पथ में चक्कर लगाता है, जिन्हें हम कक्षाएं कहते हैं। सही है। इलेक्ट्रॉन और नाभिक स्थिर वैद्युत आकर्षण बल द्वारा एक दूसरे बंधे हुए होते हैं। ध्यान दो बच्चों, अगर आप देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन जब गमन करता है तो वर्ताकार पथ में इसके साथ में दो बल, बल, बल कार्य करते हैं, एक तो अभिकेंद्रीय बल और एक अपकेंद्रण बल। ये दोनों परस्पर बराबर होते हैं। अभिकेंद्रीय बल केंद्र की ओर लगता है, अपकेंद्रण बल केंद्र से दूर ले जाने के लिए लगता है, पर दोनों बैलेंस है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। अगर एक भी ज्यादा होता तो या तो बाहर चला जाता इलेक्ट्रॉन या, या फिर नाभिक की ओर आ जाता। ठीक बात है, तो आकर्षण से बंधे हुए होते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात थी जो मैंने आपको समझा भी दी है। चलते हैं आगे। अब आता है रदरफोर्ड के मॉडल में आपको पता चल गया कि परमाणु मॉडल क्या कहता है। अब इस परमाणु मॉडल में क्रमांक की बात हुई है, द्रव्यमान की भी बात हुई है, तो वो क्या होते हैं उनके ऊपर भी डिस्कस करना है। तो कहा गया परमाणु क्रमांक क्या होता है? नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या परमाणु क्रमांक Z के बराबर होती है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन नाभिक की परमाणु संख्या है सोडियम, तो यहाँ पर आपको मैं एक एग्जांपल देके समझाऊं, जरा इजी होगा। जैसे सोडियम है, पेन चेंज कर लेते हैं, सोडियम है, एक तो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, एक यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है ग्यारह, यहाँ पर लिखा है तेईस। क्या नीचे हम लिखा हुआ हमेशा परमाणु क्रमांक, ऊपर हमेशा परमाणु भार होता है, ठीक है, हमेशा इस तरह से डिनोट किया जाता है। परमाणु संख्या Z, जिसके अंदर परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या होती है और तटस्थ परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। यानी कि यहाँ पर जो वैल्यू लिखी गई है वो हमेशा प्रोटॉन की संख्या ही होती है, या यूं कहूं इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर होती है। ठीक है बेटा, चले द्रव्यमान संख्या क्या होती है? नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या को सामूहिक रूप से न्यूक्लियॉन के रूप में जाना जाता है। न्यूक्लियॉन की कुल संख्या को परमाणु की द्रव्यमान संख्या ए कहा जाता है। द्रव्यमान संख्या ए, एटॉमिक मास बराबर होता है प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या। इसे एन से डिनोट करते हैं, इसे प्रोटॉन की संख्या को पी से डिनोट करते हैं। क्लियर। समस्थानिक किसे कहते हैं? समस्थानिक का क्या मतलब होता है? परमाणु जिसके परमाणु संख्या समान हो उन्हें समस्थानिक कहते हैं। हाइड्रोजन तीन समस्थानिक, one H one, one H two, one H three, protium, deuterium और ट्राइटेरियम, है ना। इसको अपन D, D one two, T one three भी लिख सकते हैं। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम। क्लियर है? हाइड्रोजन के समस्थानिक, है ना। तो इस तरह से अपन प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम लिख दिया। वन एच, डी और टी तीन, प्रोटॉन एक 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 और भार जो होता है एक दो। क्लियर है? बात समझ में आई? एक दो तीन, tritium one one, one two, one three, सही तो है? ओके डन, चलते हैं। बात समझ आई? न्यूट्रॉन की संख्या है भाई, ठीक है, क्लियर हो गया सबको, डन है, ओके जी ओके। अब आता है ये तीन समस्थानिक नीचे दिए गए चित्र में दर्शाए गए हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटेरियम, जिसको अपन अच्छे से भी समझ सकते हैं कि यहाँ पर अपने पास one H one, one H two, one H three, proton की संख्या कितनी है? नीचे एक ही है, परमाणु क्रमांक सबका एक है पर भार बदल रहा है, इसकी वजह से न्यूट्रॉन की संख्या जो है वो चेंज हो रही है। न्यूट्रॉन उदासीन प्रवृत्ति का होता है जो कि उस तत्व को बैलेंस करने का, आवेश को बैलेंस करने का काम करता है। क्लियर है? बात समझ में आ गई होगी।
अब आता है isotope. There are two isotopes of chlorine with mass number of 35 and 37। Chlorine के दो समस्थानिक होते हैं, समस्थानिक एक ही स्थान पर, पर भार भिन्न भिन्न, तो उसे समस्थानिक कहते हैं। तो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे ही रहा है क्लोरीन है या नहीं, क्लोरीन, बात समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर क्लोरीन 35 और यहाँ 37, दोनों के अंदर 17 तो सेम है और ये न्यूट्रॉन की संख्या है। ये जरूरी है, थोड़ा सा ध्यान करोगे तो आइसोटॉप्स आपको क्लियर समझ में आ जाएंगे। कार्बन, फिर नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, ये सब इसलिए बताए गए हैं क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है आइसोटॉप और आइसोबार पर। सो प्लीज अच्छे से ध्यान से देख लोगे ताकि बात क्लियर हो जाए। तो अब हम पढ़ेंगे आइसोटॉप के लक्षण, है ना। आइसोटॉप क्या होता है, अपन क्या पढ़ लिया भाई, समस्थानिक तो पढ़ लिया, अब आइसोटॉप पढ़ेंगे, है ना। तो आइसोटॉप क्या होते हैं, तो आइसोटॉप का मतलब होता है जिनके भार समान होते हैं। क्लियर। तो बेटा चूंकि किसी तत्व के आइसोटोप की परमाणु संख्या समान होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है, इसीलिए आइसोटोप के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या समान होती है लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न भिन्न होती है। क्यों? क्योंकि अब भार क्या हो रहे हैं, अब क्रमांक तो क्या थे वहां समभारिक ना होकर समस्थानिक, समान क्या था वहां पर, स्थान समान था पर भार भिन्न भिन्न था। यहाँ भार आइसो, अच्छा आइसोटोप ही पढ़ रहे हैं क्या अभी अपन, चलो भाई आइसोटॉप ही पढ़ रहे हैं, तो आइसोटॉप में तो सेम बात है कि यहाँ पर अपने पास क्या होंगे, वही भार भिन्न भिन्न और क्रमांक समान। तो अब लक्षण क्या होंगे, तो किसी भी आइसोटॉप की परमाणु संख्या समान होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न होती है, इसीलिए आइसोटॉप के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या समान होती है। आइसोटॉप अपने परमाणु द्रव्यमान में भिन्न भिन्न होते हैं, द्रव्यमान के आधार पर आइसोटॉप के सभी गुण भिन्न भिन्न होते हैं। क्लियर, बात समझ में आई? यानी बेसिकली आपको इस लक्षण में क्या कुछ नहीं है, इतना ध्यान रख लेना कि भार जो है वो भिन्न भिन्न हो और क्रमांक समान हो, आइसोटोप या समस्थानिक एक ही बात है, आइसोबार समभारिक एक ही होता है। क्लियर, बात समझ आ गई? ओके ओके डन। चलते हैं आगे। आइसोटॉप के लक्षण, वही तीसरा लक्षण कंटिन्यू है, दो पढ़ लिए, तीसरा लक्षण क्या है, नाभिक में प्रोटॉन की संख्या और प्रोटॉन में क्या भाई इलेक्ट्रॉन की संख्या निर्धारित होते हैं। किस तत्व के नाभ विभिन्न आइसोटोप समान रासायनिक गुण प्रदर्शित करते हैं। कार्बन के सभी समस्थानिक जलने पर कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। ठीक बात है। उदाहरण के लिए कार्बन के सभी समस्थानिक जलने पर क्या देते हैं, CO2 ही देते हैं। तो एक गुण हो गया ये इसका, है ना, कि कार्बन की यदि आप समस्थानिक की बात करेंगे तो कार्बन का कोई सा भी समस्थानिक, कार्बन 13, कार्बन 14, कार्बन 15 इवन अगर आप जलाते हैं तो वो हमेशा CO2 gas ही देता है। ठीक बात है।
चलें, ओके डन, चलते हैं आगे। अब आता है समभारिक। भाई समभारिक क्या होते हैं? समभारिक का मतलब होता है जिनके भार समान होते हैं और जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न होते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि कार्बन 14, नाइट्रोजन 14 और ऑर्गन, पोटेशियम, कार्बन, है ना, सॉरी ये कैल्शियम है राजा, है ना, आइसोबार्स होते हैं। Each of these have some mass number but different atomic mass. Clear? Clear है? यहाँ तो ये सब बेसिक है, हम लोग बहुत पहले से ही पढ़ के आए हैं। चलते हैं आगे। अब आता है आपका कौन सा मॉडल। अपन ने क्या पढ़ लिया? अपन ने पढ़ लिया था थॉम्सन का मॉडल, पढ़ लिया था। थॉम्सन के मॉडल के बाद में अपन ने उसके अंदर कुछ कुछ चीजें आई, है ना, तो वो चीजें रदरफोर्ड ने बताई। रदरफोर्ड का अपन ने मॉडल पढ़ा, तो रदरफोर्ड का जो मॉडल देखा था अपन ने, तो उसके अंदर परमाणु क्रमांक, परमाणु भार, उसने क्या क्या दिया था, ये सब हमने अच्छे से पढ़ लिया, डिटेल में पढ़ लिया। बट अब उसमें भी कुछ ना कुछ कमियां थी, तभी तो मॉडल आगे अभी आए, दूसरों ने भी मॉडल दिए, तो वो क्या थी कमियां, आइए देखते हैं। तो जब कोई पिंड किसी कक्षा में घूम रहा है, यानी रदरफोर्ड ने कहा, क्या कहा कि रदरफोर्ड ने कहा कि कोई भी इलेक्ट्रॉन है, है ना, नाभिक के चारों तरफ किसी कक्षक में घूम रहा है तो वो ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। क्या करता है बेटा? ऊर्जा का उत्सर्जन करता है और एक समय बाद में नाभिक में गिर जाता है। इसका मतलब परमाणु स्थायी नहीं है, राइट। घूम रहा है तो चारों तरफ इलेक्ट्रॉन त्वरण में अंतर्गत होता है। मैक्सवेल के चुंबकीय सिद्धांत के अनुसार त्वरित होने पर आवेशित कण विद्युत चुंबकीय विकिरणों का उत्सर्जन करता है, इसीलिए इलेक्ट्रॉन विकिरण उत्सर्जित करके दी गई ऊर्जा इलेक्ट्रॉन की गति से आती है और नाभिक के करीब चला जाता है, सर्पिलाकार होकर के दस की घात माइनस आठ एस, लेकिन असल में ऐसा नहीं होता है। यानी कि अगर मैं देखूं तो वहां पर यदि अपन देखते हैं कि अगर वो नाभिक के अंदर या उसके नजदीक चला जाता है, इसका मतलब तो ऑलमोस्ट वो अस्थायी हो गया, बट ऐसा तो नहीं है, हम तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इलेक्ट्रॉन तो नाभिक के चारों तरफ ही चक्कर लगा रहा है, गिरा तो कभी भी नहीं। इससे पूछा गया किससे, रदरफोर्ड से, बट उसकी आंसर आया ही नहीं। तो क्या हुआ भाई, तो क्या हो गया, तो यहाँ पर रदरफोर्ड की कमियां शो हो गई। फिर उसने कहा कि यदि शास्त्रीय यांत्रिकी और विद्युत चुंबकीय सिद्धांत की बात करूं तो इलेक्ट्रॉन का गति का वर्णन किया जाता है। रदरफोर्ड का मॉडल उसकी स्थिरता की व्याख्या नहीं कर पाया। यदि मैं रदरफोर्ड की मानूं तो वो तो अस्थिर हो गया, बट अगर यहाँ पे मैं बात करूं तो यहाँ तो अस्थिरता हो गई भाई, पर ये तो मॉडल को समझा ही नहीं पा रहा है, रदरफोर्ड का मॉडल ये बात क्लियर ही नहीं कर पा रहा है, तो ये भी एक त्रुटि यानी कमी हो गई। रदरफोर्ड का मॉडल नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉनों के वितरण और उनकी ऊर्जा के बारे में कोई विचार नहीं देता है। कोई विचार नहीं देता है मतलब क्या, यानी कि वो इसके स्थायित्व के बारे में इस टॉपिक पर कोई डिस्कशन चाहता ही नहीं है। तो चाहता नहीं है तो मतलब कमी हुई ना भाई। कोई चीज से अपन भागते कम है, कब भागते हैं, जब हमें वो चीज पता नहीं होती है या फिर हमें समझ नहीं आ रही होती तो हम उससे दूर चले जाते हैं, भाई रहने दो, रहने दो, रहने दो, रहने दो। तो वही बात यहाँ हो गई। रदरफोर्ड ने कहा कि नहीं पता, तो कहा चलो छोड़ो, अब चलते हैं आगे। तो हम भी चलते हैं आगे। आइए, इसके बाद कौन आया भाई? अब आया बोहर। बोहर के परमाणु मॉडल की अग्रणी विकास, यानी बोहर ने सबसे पहले क्या थॉट क्रिएट किए थे, है ना। आया वो रदरफोर्ड से उसने बात की, फिर रदरफोर्ड के मॉडल के बारे में बात की, उसके साथ चर्चा की, फिर उसने कुछ क्वेश्चंस किए, उनके आंसर्स रदरफोर्ड नहीं दे पाए, तो क्या तब उसने बोहर ने कहा कि ये नहीं बोल रहा है तो अब अपने को काम शुरू करना होगा, यानी अब अपने को मैदान में उतरना होगा। तो क्या कहा बोहर ने, देखते हैं। बोहर के परमाणु मॉडल के निर्माण में दो विकास की प्रमुख भूमिका थी। उसने कहा विद्युत चुंबकीय विकिरण का दोहरा चरित्र क्या होता है, तरंग और कण जैसे गुण। कोई भी, बोहर के अनुसार कोई भी कण है वो दो तरीके का व्यवहार दिखाएगा, कण बोल दूं या फिर कोई भी विकिरण बोल दूं, वो तरंग रूप में भी है और कण रूप में भी है। ये कैसे? उसने इस चीज को बेस माना, तभी हम आगे की चीजों को डिस्कस कर पाएंगे। बेस उसने क्या दिया, उसने पहले से बेस तैयार किया भाई, राइट। फिर परमाणु स्पेक्ट्रम के संबंध में उसने ये भी कहा बोहर ने कि अगर कोई भी अपन कोई भी विकिरणों को तरंगों के रूप में देखते हैं या कोई भी इलेक्ट्रॉन विकिरणों को उत्सर्जित करता है, कोई धातु विकिरणों को उत्सर्जित करती है, तो वो उत्सर्जित विकिरणें कोई लाइनें दिखाई देती है क्या, या यूं ही वायुमंडल में फैल जाती है? तो बोहर ने कहा ये होती क्या है, जाती कहाँ है? तो उसने एक शब्द यूज किया स्पेक्ट्रा। एक्चुअली उसने डिफाइन किया है इसके अंदर, बट उसने इस शब्द को यूज किया तो उसके आधार पर बताया गया कि ये लाइनें बनती है और अलग अलग वैज्ञानिकों ने इन लाइनों पर रिसर्च भी किया। तो बात समझ में आ गई ना। बेसिकली रदरफोर्ड ने अपना मॉडल प्रस्तुत करने से पहले एक बैकग्राउंड सेट किया कि मैं किस किस पर बात करूंगा या फिर मुझे किस पर बात करनी चाहिए। तो सबसे पहले उसने कहा कि अपने पास कोई भी विकिरण होती है तो वो किस तरह से कार्य करती है। सेकंड थिंग, अगर वो विकिरणें उत्सर्जित हो रही है तो क्या वो किसी फॉर्म में एग्जिस्ट करती है, जस्ट लाइक स्पेक्ट्रम, तो इसके बारे में भी वो बात करता है। तो बात समझ में आ गई, टॉपिक का थीम समझ में आ गया है। अब चलते हैं आगे। विद्युत चुंबकीय विकिरण की प्रकृति या विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत क्या होता है? तो कहा इस सिद्धांत में अठारह चौसठ में जेम्स क्लार्क मैक्सवेल द्वारा प्रस्तुत किया गया था। इस सिद्धांत के मुख्य बिंदु इस प्रकार हैं। ऊर्जा किसी भी स्रोत से उत्सर्जित होती है, जैसे गर्म छड़, फिलामेंट, एक बल्ब जिसके माध्यम से विद्युत धारा लगातार विकिरण के रूप में प्रवाहित की जाती है, उसे दीप्तिमान ऊर्जा कहा जाता है। यानी कि जेम्स क्लार्क मैक्सवेल ने सबसे पहले जो किरणें थी उन्हें विद्युत चुंबकीय तरंगे कहा। विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या होती है? जब भी अपन कोई भी किरणों को, विकिरणों को देखते हैं तो दो तरंगे यानी दो क्षेत्र काम करते हैं, एक विद्युत चुंबकीय क्षेत्र और एक और क्या होता है, एक विद्युत क्षेत्र, है ना। तो वो एक दूसरे की क्या जाती है बेटा, लंबवत जाती है, है ना। यानी ये एक दूसरे की क्या कर रही है, लंबवत गति कर रही है। तो यानी विद्युत चुंबकीय तरंगों की प्रवृत्ति कैसी होती है कि जब इन्हें विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र पर किसी भी किरण को गुजारते हैं तो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र परस्पर एक दूसरे के लंबवत दिखाई देती है। डन।
जब अपन देखते हैं कि अगर अपन किसी भी ऊर्जा स्रोत से उत्सर्जित होती है तो गर्म छड़ या फिलामेंट एक बल्ब जिसके माध्यम से विद्युत धारा प्रवाहित लगातार विकिरण के रूप में प्रवाहित की जाती है, दीप्तिमान ऊर्जा कहलाती है। यानी आप जब भी कोई ऊर्जा का उत्सर्जन कर रहे हैं, यानी बेसिकली अपन कोई भी पिंड है या फिर कोई भी अणु है, उससे इलेक्ट्रॉन या फिर कोई विकिरण उत्सर्जित हो रही है, तो अगर वो उत्सर्जन आप देखते हैं तो वो दीप्तिमान होती है, यानी चमकीली होती है। आप बेसिकली देखते हैं कि एक बल्ब लगा हुआ है, उसमें धारा का प्रवाह होते हुए वो चमक जाता है, जलता है ना, है ना। तो एक वो वो नहीं आया था एक, है ना, मीम्स नहीं बनते हैं कि, है ना, कि मैं कि मैं अपने पापा का नाम रोशन करूंगा, तो बोला कैसे, बोला देखो अभी, तो बल्ब बल्ब के ऊपर अपना नाम लिखता है, फिर बल्ब को जलाता है तो नाम रोशन हो गया, ऐसा ही कुछ है ना। तो वही ये बात कह रहा है। तो हर चीज दीप्तिमान होती है। विकिरणों में विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र शामिल होते हैं, एक दूसरे के लंबवत दोलन करते हैं, एक दिशा में लंबवत होते हैं। डन है। विकिरणों में तरंग चरित्र होता है, वे प्रकाश के वेग को तीन इंटू दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड से यात्रा करते हैं। इन तरंगों को प्रसार के लिए किसी भी भौतिक माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। उदाहरण के लिए सूर्य की किरणें अंतरिक्ष के माध्यम से हम तक पहुंचती है, जो एक अभौतिक माध्यम है। क्या है भाई वो? एक अभौतिक माध्यम है। तरंग संख्या क्या होती है? तरंग दैर्ध्य के जो लक्षण होते हैं, देखो बच्चों ध्यान से, यहाँ पर कुछ शब्दों का यूज हुआ है। जैसे कोई विकिरण है, उसके विकिरण के चलने का गमन किस तरह का हो गया, तरंग दैर्ध्य, यानी कि वो किस तरह से गमन कर रही है। फिर जब वो गमन करती है तो कितना ऊपर कितना नीचे की ओर गमन करती है, ये इसका आयाम हो गया, है ना। अब वो एक सेकंड में कितनी दूरी तय करती है, वो एक सेकंड में कितनी संख्या होती है, तरंग संख्या हो गई, कितनी दूरी तय करती है उसकी फ्रीक्वेंसी हो गई। तो इस तरह के कई शब्द यहाँ यूज किए गए, उनको अपन थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं। सबसे पहले लैम्डा, तरंग दैर्ध्य के लक्षण, किन्हीं दो लगातार शिखर, यानी कि अगर मैं बात करूं दो लगातार शिखरों और दो उच्चिष्ट और दो निम्निष्टों के बीच की दूरी क्या कहलाती है बेटा? दो उच्चिष्ट और दो निम्निष्टों के बीच की दूरी क्या कहलाती है? दो उच्चिष्ट और निम्निष्टों के बीच की दूरी एक क्या कहलाती है? लैम्डा कहलाती है, राइट। यानी इसकी वैल्यू क्या होती है? दस की घात माइनस दस मीटर। डन। अब चलते हैं आगे, आवृत्ति। अब आवृत्ति क्या होती है बेटा? एक सेकंड के अंदर कितनी तरंगे एक ही जगह से, एक ही फ्रिक्वेंसी कितनी है ना। आप सोचो ये बात आप कैसे देखोगे, आप कैसे देखोगे? अगर आप किसी जगह एक दरवाजा है और उसके एक बिंदु, उस दरवाजे में से आप कितनी बार निकलते हो, कितनी बार पीछे, कितनी बार आगे, कितनी बार पीछे, एक सेकंड में होते हो, तो वही आपकी क्या है भाई, उस दरवाजे से निकलने की फ्रीक्वेंसी है। यानी एक जगह से कोई भी तरंग कितनी बार निकल सकती है, वो उसकी आवृत्ति कहलाती है। वहीं पर वेग, वेग क्या होता है? तरंग द्वारा एक सेकंड में तय की गई दूरी उसकी वेग है, राइट, जिसे हम सी से व्यक्त करते हैं। और अपन सब जानते हैं प्रकाश का वेग तीन इंटू दस की घात क्या होता है भाई, तीन इंटू दस की घात आठ होता है। क्लियर। अब आते हैं एक मीटर तरंग संख्या क्या होती है, एक मीटर की लंबाई में कितनी तरंगे जा रही है, वही उसकी तरंग संख्या है। संख्या को परिभाषित किया गया है जिसे अपन कहते हैं वन अपॉन लैम्डा। डन है, बात समझ में आ गई होगी। ये सब चीजें बहुत अच्छे से एक एक मार्क्स में कई बार पूछ ली जाती है, तो ध्यान से पढ़ लेना। अब चलते हैं आगे, स्पेक्ट्रम की बात करते हैं। तो कहा कि विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम जब विद्युत चुंबकीय विकिरणों की उनकी बढ़ती तरंग दैर्ध्य या घटती आवृत्ति के क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो प्राप्त पूर्ण स्पेक्ट्रम को विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम कहा जाता है। तो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम की यदि मैं बात करूं तो आप सब जानते हैं कि स्पेक्ट्रम में एक तरफ क्या होता है बेटा, एक तरफ लैम्डा होती है, एक तरफ आवृत्ति होती है। तो आप सब देख सकते हैं कि यहाँ तरंग दैर्ध्य है, यहाँ क्या है बेटा, नीचे की तरफ क्या दी गई है बेटा, नीचे की तरफ दी गई है तरंग दैर्ध्य और ये दी गई है फ्रीक्वेंसी। अब आप देख सकते हैं कि अलग-अलग आवृत्ति की तरंग दैर्ध्य होती है, उनमें से अपने को कुछ भी दिखाई नहीं देता है, कोई भी तरंग दिखाई नहीं देती, और केवल और केवल किसको छोड़कर, विजिबल रेज को छोड़कर, है ना, वी आई है ना, विजिबल रेज को छोड़कर और कोई भी क्षेत्र अपने को दिखाई नहीं देता। X ray, gamma, ultraviolet, infrared, microwaves, F M, A M, long radio waves, ये कोई भी दिखाई नहीं देती, इतनी माइक्रोम की होती है। बट दृश्य प्रकाश क्षेत्र जो विजिबल स्पेक्ट्रम है उसमें अपने को क्या होता है, विविध दिखाई देता है, यानी सात वर्णों का समग्र समूह दिखाई देता है जिन्हें हम अलग-अलग नहीं कर सकते हैं। इसीलिए इस प्रकार जो लाइनें आपको प्राप्त होती हैं, इस प्रकार जो लाइनें आपको प्राप्त होती हैं जिन्हें आपस में विभेद नहीं किया जा सकता, उसे हम सतत कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा जी? सतत कहते हैं। और इन लाइनों को एक साथ एक शब्द में निरूपित किया जाता है जिसे स्पेक्ट्रम कहते हैं। ये हम आगे पढ़ेंगे, बट यहाँ आया तो मैंने बता दिया। डन, बात समझ में आई तो एक बार थम्स अप जरूर भेज दें, है ना, आपको अगर समझ में आ गया है तो। चलिए चलते हैं आगे। विद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत की सीमाएं बताओ भाई, विद्युत चुंबकीय सिद्धांत की सीमाएं क्या है, है ना। अब विद्युत चुंबकीय तरंगें तो आपने बता तो दी कि ये आपस में विद्युत तरंगें जब जाती है तो विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों लगाए जाते हैं तो एक दूसरे के लंबवत होती हैं। अब ये सीधी रेखा में जाती हैं या फिर मुड़ जाती हैं, क्या क्या इसमें है, तो वो देखो भाई इनकी सीमाएं क्या है। इसमें ब्लैक बॉडी विकिरण की घटना दिखाई जाती है, फोटो इलेक्ट्रिक यानी प्रकाश विद्युत प्रभाव, तापमान के फलन के स्वरूप ठोस पदार्थ की तापन क्षमता में विभिन्नता और हाइड्रोजन के संदर्भ में जो एक इलेक्ट्रॉन का लाइन स्पेक्ट्रम है वो भी इसकी सीमा में ही बताया गया है। यानी कि विद्युत चुंबकीय तरंगों के माध्यम से केवल एक इलेक्ट्रॉन के स्पेक्ट्रम को तो बताया गया है, बट एक से अधिक इलेक्ट्रॉन किसी तत्व में है तो उसका स्पेक्ट्रम ज्ञात आज भी नहीं है। चले बात समझ में आई। तो ये कह रहे हैं ना विद्युत चुंबकीय तरंग तरंग सिद्धांत प्रकाश के गुण जैसे हस्तक्षेप, विवर्तन आदि को समझाने में सफल रहा, लेकिन यह निम्नलिखित की व्याख्या नहीं कर सका। ओके, तो चलिए जी, अब है ब्लैक बॉडी विकिरण। ये क्या होती है? कृष्णिका, ब्लैक बॉडी विकिरण को क्या कहते हैं बेटा? कृष्णिका कहते हैं, कृष्णिका। डन। अब कृष्णिका क्या होती है? आदर्श शरीर जो सभी आवृत्तियों का उत्सर्जन और अवशोषण करता है उसे ब्लैक बॉडी, यानी ऐसा पिंड, ऐसा ब्लैक पिंड जो क्या करता है, इलेक्-, जो विकिरणों का उत्सर्जन भी कर सकता है और अवशोषण भी कर सकता है, ऐसे आदर्श पिंड को हम क्या कहते हैं? कृष्णिका कहते हैं, ब्लैक बॉडी विकिरण कहते हैं। ऐसे शरीर द्वारा उत्सर्जित विकिरण को ब्लैक बॉडी विकिरण कहा जाता है। सटीक आवृत्ति वितरण केवल तापमान पर ही निर्भर करता है। It's a very important concept कि ये तापमान पर निर्भर करता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दिए गए तापमान पर उत्सर्जित विकिरण की तीव्रता तरंगदैर्ध्य की कमी के साथ बढ़ती जाती है। यानी कि अगर आप यहाँ पर इंटेंसिटी की बात करें, है ना, इंटेंसिटी क्या होती है? तीव्रता होती है। अगर आपने ताप बढ़ाया तो एक बार तीव्रता बढ़ेगी और उसके बाद में घटना शुरू हो जाती है। ताप के बढ़ने पर इंटेंसिटी धीरे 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 क्या हो जाती है? घटती चली जाती है। जब तापमान कम है तब तो इंटेंसिटी ज्यादा है और बाद में धीरे धीरे कम हो जाती है। अब इंटेंसिटी मतलब क्या, तीव्रता मतलब क्या होता है, जरा ध्यान से सुनना बच्चों। अपन जब बात करते हैं आवृत्ति की, फ्रीक्वेंसी की, है ना, फ्रीक्वेंसी तो क्या होती है, एक निश्चित समय में से एक बिंदु में से गुजर रही है ना। अब इंटेंसिटी की बात करूं तो वो कितना ज्यादा प्रकाशित होती है, वही उसकी क्या होती है, तीव्रता होती है। जैसे एक प्रकाश की किरण है, जैसे एक रेड कलर है, उसकी तीव्रता क्या है, बहुत ज्यादा वो दूर से चमकता है, यानी इसकी क्या है, तीव्रता ज्यादा है, फ्रीक्वेंसी कम है, है ना। और वहीं पर यदि मैं किसकी बात करूं, है ना, रेड कलर जो होता है उसको, अब आसमानी कलर है, स्काई ब्लू कलर है, अब इसकी इंटेंसिटी ज्यादा नहीं है, है ना। अपन जितना ऊपर जाते जाएंगे ये कलर जो है वो क्या होता है, फैड होता चला जाता है ना, लेकिन इसकी फ्रिक्वेंसी क्या है, ज्यादा है। क्लियर? इस बात से आप आसानी से इस चीज को कनेक्ट कर सकते हैं। डन। चले आइए, प्लांक का क्वांटम सिद्धांत क्या होता है? प्लांक का क्वांटम सिद्धांत क्या कहता है? प्लांक नामक वैज्ञानिक आया, उसने कहा कोई भी विकिरण है वो कण के रूप में भी कार्य करती है, राइट। तो उसे उसने प्लांक स्थिरांक के रूप में बताया और प्लांक ने एक समीकरण दी ऊर्जा के रूप में, कण में जो ऊर्जा होती है E बराबर एच न्यू। क्लियर? तो उसे प्लांक का हम लोग क्या कहते हैं, सिद्धांत कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऊर्जा जो होती है पैकेट के रूप में होती है, उत्सर्जित या अवशोषित होने वाली उज्जवल ऊर्जा होती है। ऊर्जा के ऐसे प्रत्येक पैकेट को क्वांटम कहा जाता है। प्रत्येक क्वांटम की ऊर्जा विकिरण की आवृत्ति के सीधे अनुपातिक होती है। 1900 में एक सिद्धांत सामने रखा, इसे प्लांक का क्वांटम सिद्धांत भी कहा जाता है।
E बराबर एच न्यू। क्लियर है? यहाँ पर क्या क्या होता है? प्लांक स्थिरांक है बेटा, जिसकी वैल्यू 6.6 point six into ten to the power minus क्या चौंतीस जूल सेकंड है। प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है? प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है बेटा? जब किसी भी प्रकाश की किरण को धातु की प्लेट पर आपतित किया जाता है तो वहां से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है। प्रकाश की यह घटना प्रकाश विद्युत प्रभाव कहलाता है। ये तो लाइन किसी ने भी कह दी, ये नियम भी हो गया, ये प्रभाव भी समझ में आया कि निश्चित आवृत्ति की जब कोई भी प्रकाश की किरण किसी धातु की प्लेट पर आपतित होती है तो वहां से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है, उसे प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। ठीक है, लेकिन इसमें क्वेश्चन बहुत सारे उठे। अगर निश्चित आवृत्ति की से ज्यादा हुई तो क्या हुआ, कम होगी तो क्या होगा, तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की फिर व्याख्या करनी पड़ी। कैसे बाहर निकल जाते हैं, इस घटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। ये तो बात समझ में आ गई। अब ये कंसेप्ट आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर अपन बात कर लें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम जानते हैं कि अपने पास जो है वो अगर आपने कोई इलेक्ट्रॉन को आपतित किया, अगर कोई इलेक्ट्रॉन को क्या किया और प्रकाश की किरण को, सॉरी लाइट को अपन ने क्या किया बेटे, आपतित किया, चलो भाई आपतित कर दिया। अब इसके ऊपर जब आपतित किया तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन कब कब होता है? बस एक निश्चित आवृत्ति की, यानी जिसे दहली आवृत्ति कहते हैं, एच म्यू नोड, इसके बराबर है तब तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा, इससे कम है तब नहीं होगा, इससे ज्यादा है तब लेगा तो वो इतनी ही ऊर्जा, पर अतिरिक्त ऊर्जा काइनेटिक ऊर्जा यानी गतिज ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। जैसा कि हम आगे के ग्राफ में देखेंगे। तो यहाँ तक तो बात क्लियर हो गई, किसी को कोई दिक्कत है ही नहीं। चले आ जाओ जी, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव का अवलोकन क्या होता है? तो अवलोकन मतलब अब इसके ऊपर रिसर्च हुआ कि क्या ये कह रहे हैं वो यूं ही है कि ये जो इतनी रामायण गा रहे हैं हमारे सामने, क्या ऐसे ही है या फिर कुछ बात है। तो देखते हैं, केवल कुछ न्यूनतम आवृत्ति के प्रकाश प्रभाव के जब बात करते हैं तो वही फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव का कारण बन सकते हैं। विभिन्न धातुओं के लिए म्यू नोड का मान भिन्न भिन्न होता है। उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा टकराने वाले फोटोन की आवृत्ति के सीधे अनुपातिक होती है और उनकी तीव्रता से काफी स्वतंत्र भी होती है। धातु की सतह से प्रति सेकंड निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रहार करने वाले फोटोन या विकिरणों की तीव्रता पर निर्भर करती है, न कि आवृत्ति पर। जरा ध्यान से देखो इस बात को। ये कह रहा है कि उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा टकराने वाले फोटोन की आवृत्ति के सीधे अनुपातिक होती है, यानी कि जितने फोटोन यानी जितने इलेक्ट्रॉन या ऊर्जा के जो पैकेट्स उत्सर्जित होते हैं वो जितनी आवृत्ति की किरण आ रही है उसके समानुपाती होती है। जितनी ज्यादा आवृत्ति उतने ज्यादा ऊर्जा के पैकेट उत्सर्जित होंगे, पर उससे ना कम उससे ना ज्यादा। अगर ज्यादा आवृत्ति की आपके पास किरण आ रही है तो वो बेसिकली किसमें कन्वर्ट हो जाती है, गतिज ऊर्जा में बदल जाती है, ठीक है। प्रति सेकंड निकलने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रहार करने वाले विकिरणों की तीव्रता पर निर्भर करती है, ना कि उसकी आवृत्ति पर। यानी तीव्रता कितनी ज्यादा है इस पर निर्भर करती है। यानी यहाँ पर दो बात है, इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब ध्यान से सुनना क्या कहना चाहता है। यदि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है कि प्रकाश की किरण आई और एक निश्चित आवृत्ति की आई, ठीक है, निश्चित आवृत्ति की आई, अब वो कितनी तेज है, बहुत ज्यादा तेज है, आवृत्ति भले ही बढ़ा दो, क्या होगा, आवृत्ति बढ़ाने से क्या होगा, निश्चित आवृत्ति चाहिए, उसके बिना ना तो इलेक्ट्रॉन जाएगा ना कोई बात, तो आवृत्ति आपने दे दी। अब उससे ज्यादा आप दे भी दोगे तो क्या, पर इंटेंसिटी बढ़ा दी तो आपने क्या किया, आपने उन इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ा दी जो क्या हो रही थी, धातु की प्लेट से उत्सर्जित हो रहे थे। ज्यादा इंटेंसिटी हुई तो फटाफट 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 निकलेंगे, है ना, और यदि कम हुई तो, तो इंटेंसिटी कम हुई तो एक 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 आराम से मर मर के निकलेगा। क्लियर, बात समझ में, तीव्रता और आवृत्ति में फर्क समझ में आ गया होगा। चले आ जाओ जी, अब चलते हैं फोटो पर की व्याख्या। अनेक बिंदुओं पर इस पर चर्चा हुई थी। फोटो इलेक्ट्रॉन केवल तभी उत्सर्जित होते हैं जब आपतित प्रकाश एक निश्चित न्यूनतम आवृत्ति, थ्रेशोल्ड आवृत्ति की होती है। हम सब जानते हैं दहली आवृत्ति जिसे हम कहते हैं। यदि आपतित प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति से अधिक है तो अतिरिक्त ऊर्जा गतिज ऊर्जा के रूप में चली जाती है। प्रकाश की तीव्रता बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता क्योंकि वो निश्चित दहली ऊर्जा की ही होगी, उससे ज्यादा नहीं ले सकता है। एक इलेक्ट्रॉन को जितनी चाहिए वो उतनी लेगा, ऐसा नहीं है। ये इलेक्ट्रॉन ऐसे नहीं हमारे जैसे हैं कि कहीं पर भी दिख रहा है तो चलो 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 पैसा आ रहा है आने दो, फोगट का ही है। लेकिन इलेक्ट्रॉन अभी भी देखो है ना, इलेक्ट्रॉन कितने सज्जन पुरुष हैं। अच्छा पुरुष नहीं बोलो, सज्जन व्यक्ति हैं, है ना, व्यक्ति में सब कोई आ जाते हैं, है ना, जितनी चाहिए उतनी ले रहा है, एक्स्ट्रा में नहीं चाहिए भाई, है ना, कोई रिश्वत नहीं चाहिए भाई। क्लियर, तो वही सीन है यहाँ पर। ओके डन, चलो जी अब आता है विद्युत चुंबकीय विकिरणों का दोहरा व्यवहार क्या होता है। प्रकाश के व्यवहार के अध्ययन से वैज्ञानिक इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि प्रकाश और अन्य विद्युत चुंबकीय विकिरणों की प्रवृत्ति दोहरी होती है। ये तरंग प्रकृति भी होती है और कण प्रवृत्ति भी होती है। सही बात है, ये हम भी बात करके आए कि कोई भी कण की बात करूं या सॉरी कोई विकिरण की बात करूं तो वो कण और तरंग दोनों की तरह व्यवहार करता है। जैसे विवर्तन और व्यतिकरण, है ना, विवर्तन और व्यतिकरण, ये तो बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। कण जैसे गुणों में प्रदर्शित होता है उसे यह प्रसारित होने पर प्रदर्शित करता है। सूक्ष्म कण से इलेक्ट्रॉन और तरंग कण द्वंद्व के रूप में प्रदर्शित होते हैं। अब आता है अगला टॉपिक स्पेक्ट्रम। बोहर ने जो शब्द यूज किया था वो एक्चुअल में क्या था, राइट। बोहर ने जो शब्द यूज किया वो था क्या, तो वो ये था स्पेक्ट्रम। जब स्पेक्ट्रम प्रकाश की किरण को प्रिज्म में से गुजारा जाता था, छोटी तरंग दैर्ध्य वाली किरणों को उसकी तरफ झुक जाती है। साधारण श्वेत प्रकाश में दृश्यमान सीमा की उसी तरंगदैर्ध्य वाली तरंगें होती है, इसीलिए श्वेत प्रकाश की श्रृंखला रंगीन बैंडों के रूप में दिखाई देती है, जिसे स्पेक्ट्रम कहते हैं। ये कह रहा है कि यदि कोई भी पिंड विकिरणों का उत्सर्जन करता है और उसे आप इसी पर्दे पर लेते हैं तो वहां पर आपको कुछ लाइनें दिखाई देगी या कुछ बैंड दिखाई देंगे, वही लाइनें वही बैंड स्पेक्ट्रम कहलाता है। अब स्पेक्ट्रम को भी डिफाइन किया उसने, तो अब ये कुछ बातें कह रहा है, वो देख लो एक बार। जिसकी तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होती है सबसे कम विचलित होता है, जबकि बैंगनी रंग का प्रकाश जिसकी तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है वो अधिक विचलित होता है। देखो लाल रंग का प्रकाश तरंगदैर्ध्य अधिक कम विचलन है, मैंने देखा ना, मैंने बताया ना, है ना, दूर से दिखाई देता है, लैम्डा ज्यादा है, है ना, है ना, विचलन कम है, फ्रिक्वेंसी कम है। ओके, चले बात समझ में आ गई। अब चलते हैं आगे। तो यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर जब सफेद प्रकाश की किरण को प्रिज्म में से गुजारा जाता है तो यह देखा गया कि बैंगनी से लाल रंगों की सात अलग-अलग चौड़े बैंड में विभाजित हो जाते हैं। ये रंग इतने सतत होते हैं कि इनमें प्रत्येक दूसरे में विलीन हो जाता है, अतः स्पेक्ट्रम को सतत स्पेक्ट्रम कहा जाता है। यानी कि जब आप इनके उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों को एक बैंड में देखेंगे तो आपको ये जो है ना पूरा मिक्सिंग दिखाई देगा, यानी ये अलग-अलग दिखाई नहीं देगा, तो उसे अपन सतत कहते हैं। विबजोर रेनबो देखा है ना सबने, देखा है? तो रेनबो का कलर बहुत सुंदर लगता है, सात रंग दिखाई देते हैं, बट आप में से कोई भी ऐसा बता सकता है कि कहाँ रेड खत्म है, कहाँ ऑरेंज शुरू हो रहा है, कहाँ ग्रीन शुरू हो रहा है? नो, हम इसे आइडेंटिफाई नहीं कर सकते, हम इसे क्लियर नहीं कर सकते यहाँ से एग्जैक्टली शुरू हो रहा है। तो ऐसे स्पेक्ट्रम जहां से हम लोग रंगों का विभेदन या लाइनों का विभेदन नहीं कर सकते, उन्हें हम सतत स्पेक्ट्रम कहते हैं। अब आता है स्पेक्ट्रम के प्रकार। एक होता है उत्सर्जन स्पेक्ट्रम और एक होता है अवशोषण स्पेक्ट्रम। बच्चों ध्यान से सुनना ये बात कि अवशोषण और उत्सर्जन में क्या फर्क है। जब कोई भी कोई भी धातु कोई बात कर लें, क्योंकि हम Chemistry में धातु की बात ठीक है, धातु में से कोई विकिरणें उत्सर्जित हो रही है तो उत्सर्जन के बाद में कोई ना कोई लाइन किसी पर्दे पर उन लाइनों को लेंगे तो लाइनें चमकती हुई नजर आएगी, तो वो स्पेक्ट्रम सतत है। बीच में ब्लैक ब्लैक पट्टियां दिखाई देगी, यानी कि ब्लैक का मतलब क्या है, यहाँ जो किरणें थी वो अवशोषित हो गई हैं और जो चमकीली है वो उत्सर्जित है, तो जो उत्सर्जित है वो चमकीली दिखाई दे रही है, इसलिए उन्हें उत्सर्जन स्पेक्ट्रम कहते हैं, और ब्लैक जो पट्टियां बनेगी उन्हें अवशोषण स्पेक्ट्रम कहते हैं। डन। तो ये कह रहा है उत्सर्जन तब देखा जाता है जब किसी उत्सर्जित विकिरणों को एक प्रिज्म पर लिया जाता है और प्लेट पे प्राप्त करते हैं। कई तरीकों से इसे उत्सर्जित, सूर्य चमकते हुए बिजली के बल्ब से, कम दाब गैसों के माध्यम से, किसी पदार्थ को उच्च तापमान पर गर्म करके भी देखा जा सकता है।
लाइन स्पेक्ट्रम अस्थिर पदार्थ के वाष्प को बंसन बर्नर की लो पर गिरने पर, आपकी लैब में भी रखा होगा, आप 11th में हो भले ही, बट आप लैब में तो गए हो, तो वहाँ पे जो बर्नर रखे हैं ना, जहाँ से टेस्ट ट्यूब में पानी डाल के गर्म किया जाता है, सॉल्यूशंस को गर्म किया जाता है, तो उसे बुनसन बर्नर कहा जाता है। बुनसन नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले इसे बताया था। तो स्पेक्ट्रोस्कोप की मदद से इसका विश्लेषण करके विशिष्ट रंग दिखाई देते हैं जो अलग-अलग पदार्थों के लिए अलग-अलग होती है। उदाहरण के लिए सोडियम और उसके लवण पीली रोशनी उत्सर्जित करते हैं, पोटेशियम यानी कि अलग-अलग तत्वों को हम लोग आइडेंटिफाई कर लिए हैं कि कौन सा तत्व कौन से विकिरण का उत्सर्जित करता है, क्योंकि वो पट्टियां जो बन रही थी वो अलग-अलग कलर की थी। पोटेशियम की ली तो बैंगनी कलर है ना, और किसकी ली, आयोडीन की, सोडियम की ली और उसके लवण की ली तो पीले रंग की लिखाई दी। तो इस प्रकार तत्वों के रंगों का भी पता चल गया। अब आता है अवशोषण स्पेक्ट्रम। सफेद प्रकाश और किसी पदार्थ के वाष्प के माध्यम से पारित किया जाता है और फिर संचरित प्रकाश को एक प्रिज्म से टकराकर अनुमति दी जाती है। निरंतर स्पेक्ट्रम में अंधेरे रेखाएं दिखाई देती है, मैंने कहा था ना काली पट्टियां दिखाई देती हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, अवशोषण स्पेक्ट्रम कहते हैं। बिल्कुल उन्हीं स्थानों पर दिखाई देती है जहां उत्सर्जन स्पेक्ट्रम की रेखाएं होती है। तो बताया ना, जैसे कि ये हो रहा है ना, तो ये चमकीली पट्टियां उत्सर्जन और ये ब्लैक कलर किसका है, अवशोषण स्पेक्ट्रम का है। डन, हाँ या ना जल्दी से बताएंगे कि यस मैम हमारा क्लियर हो गया है। अरे जल्दी बताओ यार, फटाफट झटाझट। ओके डन, थैंक यू। चलो बच्चों चलते हैं आगे। अब आता है हाइड्रोजन का लाइन स्पेक्ट्रम। हाइड्रोजन यानी एक इलेक्ट्रॉन के लिए जब स्पेक्ट्रम निकाला गया तो क्या कहता है कि कम दाब पर सतह डिस्चार्ज ट्यूब में संलग्न हाइड्रोजन गैस के माध्यम से निर्वहन पारित किया गया और उत्सर्जन प्रकाश का स्पेक्ट्रम विश्लेषण किया गया। स्पेक्ट्रम में बड़ी संख्या में लाइनें दिखाई गई जिसे विभिन्न श्रेणियों में बांटा गया और प्रत्येक श्रेणी को अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया और उसके बाद में इसके लिए उन्होंने एक फॉर्मूला, एक अलग वैज्ञानिक आया जिसके लिए उन, आ, जो श्रेणियां थी उनका मान ज्ञात करने के लिए उसने एक फॉर्मूला दिया। रिडबर्ग नामक वैज्ञानिक आया और उसने एक, आ, वैल्यू भी बताई जिसे रिडबर्ग कांस्टेंट वैल्यू भी कहा जाता है। तो वो क्या है जरा ध्यान से देखेंगे। यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है कि यहाँ पर अपन किसी भी अगर श्रेणी की बात करें, लाइमन, बामर, पाश्चन, ब्रैकेट, फुंड आपको दिखाई दे रहा होगा, है ना। यहाँ पर लाइमन, बामर, पाश्चन, ब्रैकेट और फुंड, यानी कि ये पांच वैज्ञानिक अलग-अलग आए और स्पेक्ट्रम की जो लाइनें आई थी हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की, उन पर रिसर्च किया, एकदम रिसर्च करके बताया और उसकी वैल्यू निकालने के लिए रिडबर्ग नामक वैज्ञानिक ने एक फॉर्मूला दिया जिसमें लिखा था तरंग संख्या बराबर one zero nine six double seven one upon N one का स्क्वायर एन टू का स्क्वायर सेंटीमीटर। अब आप सोच रहे होंगे मैम ये एन वन एन टू क्या है। बच्चों हम सब जानते हैं कि जब अपने पास कोई भी स्पेक्ट्रम होता है तो इलेक्ट्रॉन निम्न ऊर्जा कक्ष से उच्च में और उच्च से निम्न में आता है, तो N one, N two, N three होता है कि नहीं होता है। जब इलेक्ट्रॉन एन वन से एन थ्री में जा रहा है तो एन वन पहला कक्षक है और ये तीन है, तो तीसरा कक्षक, तो तीसरे में यानी आप यहाँ पर वन का स्क्वायर या थ्री का स्क्वायर, इस प्रकार अपन इनकी वैल्यूज को निकाल सकते हैं। कई बार ऐसे भी प्रश्न आते हैं कि बामर श्रेणी में अगर इलेक्ट्रॉन है तो बताओ उसका, उसकी तरंग संख्या कितनी होगी बेटा। तो बामर संख्या क्या है, एन बराबर टू है, तो एन वन बराबर टू लिखना पड़ेगा और वापस किस पे आ रहा है, वो मैक्सिमम कहाँ से आ रहा है, तो आपके पास क्या है, N one, N two, N three, N four, N five है, हाँ या ना, अनंत भी हो सकता है, राइट। तो बात क्लियर हो गई होगी, बात समझ में आ गई होगी यहाँ तक। तो ये formula it's a very important, यहाँ से न्यूमेरिकल जरूर आता है। चलते हैं आगे। रिडबर्ग ने वर्णक्रमकीय रेखाओं की तरंग संख्याओं के तरंग दैर्ध्य और तरंग संख्या की गणना के लिए क्या किया, एक सरल सैद्धांतिक समीकरण दी, जिसे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की व्याख्या में एक रिडबर्ग फॉर्मूले के रूप में जाना जाता है, जो कि आपके सामने है। तरंग संख्या बराबर R H one one N, N one का स्क्वायर एन टू का square mu bar R into Z का स्क्वायर वन अपॉन एन वन का स्क्वायर एन टू का स्क्वायर। यह संबंध केवल हाइड्रोजन परमाणु के लिए मान्य है, अन्य प्रजातियों के नहीं। जैसा कि मैं बार बार बोल रही हूँ कि ये केवल और केवल एक ही इलेक्ट्रॉन के द्वारा जो उत्सर्जित रेखाएं हैं उसी के लिए मान्य है, इसके अलावा किसी के लिए मान्य नहीं है। ठीक बात है, बात समझ में आ गई होगी। चलिए जी चलते हैं आगे। जहां जेड प्रजाति का परमाणु क्रमांक है, रिडबर्ग स्थिरांक जिसे हाइड्रोजन के लिए रिडबर्ग स्थिरांक कहा जाता है, एन वन एन टू पूर्णांक है। और इस प्रकार अपन लाइमन, बामर, पाश्चित, ब्रैकेट और फुंड, ये it's a very very important thing, ठीक है। तो लाइमन श्रेणी के लिए एन वन और एन टू क्या होगा, एन वन और एन टू क्या होगा, एन वन, एन वन और एन टू क्या होगा। बच्चों ध्यान से इस चीज को मैं कह रही हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, और मैं ये कह रही हूँ इलेवेंथ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, वहां भी क्वेश्चन इसमें से पक्का आता है। सो प्लीज अच्छे से इसको देख लेना, ठीक है जी। चले ओके डन, आ जाओ। अब आता है पदार्थ का दोहरा व्यवहार यानी डी ब्रोगली समीकरण। ये टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है यहाँ से, तो अच्छे से कर लेना। डी ब्रोगली ने क्या कहा था, कण की दो की तरह व्यवहार करता है, एक तो आइंस्टीन ने बताया, एक प्लांक ने बताया, तो उसको उसने वेरीफाई करते हुए क्या बोला कि उन्नीस सौ चौवन प्रस्तावित किया और पदार्थ का दोहरा व्यवहार कण और तरंग दोनों की तरह व्यवहार बताता है। डी ब्रोगली ने एक भौतिक कण की तरंग दैर्ध्य और गति पी के बीच में लैम्डा और पी यानी कि तरंग दैर्ध्य और संवेग के मध्य संबंध बताया, जो कि आपके सामने है। लैम्डा बराबर एच अपॉन एम वी या फिर एच अपॉन पी के नाम से भी इसे अपन देख सकते हैं। क्लियर? एम क्या है आप सब जानते हैं, मास है, <clears throat> हाँ या ना, पार्टिकल है, वी क्या है, वेलोसिटी है, पी क्या है, <clears throat> मोमेंटम ऑफ पार्टिकल है। हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत किसे कहते हैं भाई? हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत क्या कहता है कि एक समय में कोई भी कण का एक समय में उसकी स्थिति और उसके संवेग का सही सही निर्धारण नहीं किया जा सकता है। अगर आप स्थिति को नोट करेंगे तो संवेग बदल जाता है और संवेग को करो तो स्थिति बदल जाती है। इसे ही हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत कहा जाता है। तो ये रहा आपके पास स्थिति और ये रही आपके पास क्या बेटा, संवेग। तो संवेग दोनों का एक साथ निर्धारण नहीं होता है, उसका मान एच अपॉन फोर पाई के बराबर या उससे अधिक होता है, जिसे कि अपन इस तरह से देख सकते हैं। ये तो अपन को आता है, बस इतना पता होना था कि यहाँ से प्रश्न आता है नहीं, जो मैंने आज मोहर लगा दी है कि यहाँ टू मार्क्स का क्वेश्चन बनता है और ये डायरेक्टली पूछा जाता है। अनिश्चितता सिद्धांत का महत्व क्या होता है? ये इलेक्ट्रॉन और अन्य सामान कणों के निश्चित पथ और प्रक्षेपण के अतिरिक्त अस्तित्व को क्या कर देता है, खारिज कर देता है। हाइजेन ने अनिश्चितता सिद्धांत के प्रभाव के महत्वपूर्ण और स्थूल वस्तुओं के लिए नगण्य है। बोहर मॉडल की विफलता, बच्चों इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ध्यान कर लेना। हम लोग रदरफोर्ड की कमियां जानते हैं, हम लोग थॉम्सन की कमियां जानते हैं, पर हम बोहर की कमियां नहीं जानते। सो प्लीज इसको भी अच्छे से पढ़ना कि इलेक्ट्रॉन के तरंग चरित्र के विचार पर नहीं बताया। बोहर ने ये स्पष्ट नहीं किया कि जब वो पथ पे गति करता है तो पथ पर ऊर्जा कितनी चाहिए, मिनिमम ऊर्जा कितनी चाहिए, मैक्सिमम कितनी चाहिए, है ना। इलेक्ट्रॉन की स्थिति और वेग समान क्यों नहीं हो सकता, इसको भी वो डिफाइन नहीं कर सका। तो इन बातों पे बोहर रुक गया, जिसने बहुत कुछ बताया फिर भी वो यहाँ पर अटक गया, आपके शब्दों में कहूँ तो यहाँ पर तो हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत को भी वो नहीं समझा पाया। अब बोहर मॉडल की विफलता का कारण क्या था तो वो तो हम देख ही चुके हैं, है ना। परमाणु का क्वांटम यांत्रिकी, क्वांटम यांत्रिकी एक सैद्धांतिक है जो सूक्ष्म वस्तुओं की गति पर काम करता है, देखने योग्य तरंग जैसे और कण और जैसे गुण होते हैं। आगे चलते हैं, अब आता है आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक जहां से क्वेश्चन बनता ही बनता है और वो है आपकी क्वांटम संख्या। क्वांटम संख्या क्या होती है? वह चार संख्याओं का समूह है जो इलेक्ट्रॉन का पूर्ण परिचय देती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं बेटा, उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्वांटम संख्या कहते हैं। यानी इलेक्ट्रॉन का चक्रण, इलेक्ट्रॉन की स्थिति, इलेक्ट्रॉन का यूं कह दूं कि आकार, है ना, और ये सब बातें एक चार क्वांटम संख्याएं जो होती है वो पूरा परिचय देती है, इसलिए इन्हें क्वांटम संख्याएं कहा जाता है। क्लियर? तो क्वांटम संख्या सबसे महत्वपूर्ण क्वांटम संख्या, क्योंकि यह प्रमुख ऊर्जा स्तर सेल बताती है। प्रथम क्वांटम संख्या मुख्य क्वांटम संख्या होती है, जिसे एन से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसकी वैल्यू 1 2 3 4 5 कुछ भी हो सकती है, और ये मुख्य कोश के एलिमेंट को बताती है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि आपने मुख्य क्वांटम संख्या प्रिंसिपल क्वांटम संख्या होती है, और फिर दूसरी जो होती है वो हमेशा क्या बताती है, आकार को बताती है, तीसरी स्थिति को बताती है, और चौथी चक्रण को बताती है, जिसे अपन सबसे पहले अपन देखते हैं, ऐसे एन से प्रदर्शित करते हैं, इसे एन माइनस वन से यानी एल, और इसे हम अपन निकालते हैं minus L two plus L, और यहाँ पर अपने पास एम एस यानी कि अपने पास चक्रण जो होता है हमेशा प्लस एक बटा दो या फिर माइनस, यानी आप देख सकते हैं क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज भ्रमण करता है कौन, चक्रण करता है कौन, इलेक्ट्रॉन। डन। अब चलते हैं आगे। अब आता है परमाणु कक्षकों का आकार। परमाणु कक्षक कितने बेटा, एस पी डी एफ। तो सबसे पहला आता है एस कक्षक। एस कक्षक का आकार गोलाकार होता है जिसमें कोई भी एक्सिस एग्जिस्ट नहीं करती। उसके बाद आता है आपके पास पी कक्षक। पी कक्षक में P X, P Y, P Z. Done, clear है। पी एक्स, पी वाई और पी जेड में अलग अलग एक्सिस आपको नजर आ जाती है। वहीं पर आता है अगला डी, डी कक्षक। डी कक्षक में पांच कक्षक होते हैं। कौन कौन से बेटा, पांच कौन कौन से, D X Y, D Y Z, D Z X, right. फिर आता है D X square, Y square और डी जेड स्क्वायर। क्लियर। तो ये पांच कक्षक यहाँ पर होते हैं। बस आपको ये पता होना चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन नहीं होता, बस उनका आकार गोलाकार, फिर डमलाकार, ये द्विडमलाकार। <clears throat> अब आता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जिसे ऑफबो सिद्धांत भी कहते हैं। ऑफबो सिद्धांत के अनुसार क्या होता है, पाउली और इसमें इलेक्ट्रॉनों को किस क्रम में भरा जाता है, है ना। ऑफबो सिद्धांत ये कहता है कि जो एक इलेक्ट्रॉन होता है किसी भी कक्षक में भरने का क्रम जो होता है वो जिस सिद्धांत में बताया जाता है उसे ऑफबो सिद्धांत कहते हैं। ऑफबो सिद्धांत में सबसे पहले फिर आता है पावली बहिष्करण या पावली अपवर्जन का नियम। तो पावली अपवर्जन का नियम क्या कहता है बेटा, पावली अपवर्जन का नियम कहता है कि जब कोई भी इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन चक्कर करता है, तो हमेशा एक कक्षक में दो विपरीत चक्रण के ही इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। एक कक्षक में दो विपरीत चक्रण वाले कक्षक एग्जिस्ट करते हैं। उसके बाद हुंड की बहुलकता का नियम कहते हैं कि जितने भी कक्षक हों आपके पास, किसी भी किसी भी उपकोष में कितने भी कक्षक हों, अगर वो उपकोष में कक्षक हैं तो वो उपकोष में कक्षक अपन देखते हैं कि पहले अयुग्मित भरे जाएंगे, उसके बाद ही उनका युग्मन होगा, उसे अपन क्या कहते हैं, हुंड की बहुलकता का नियम। और सेकेंड एंड लास्ट वन है एन प्लस एल का नियम। जब आप इलेक्ट्रॉन किसी कोश में भर रहे हैं तो उस समय ध्यान रखना है कि कम ऊर्जा वाले में पहले भरा जाता है, अधिक ऊर्जा वाले में बाद में। इसे हमें एन प्लस एल का नियम कहते हैं। तो ये था आपका पूरा चैप्टर, जहां से क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कैसे पूछे जाते हैं, किस तरह से दिखाया गया है, तो ये सब मैंने डिटेल में बता दिया है।
राइट। इंडिविजुअल भी आपको पढ़ना है, One shot तो मैं कहती हूँ कि पूरी तैयारी के बाद आप पढ़ते हो तो आपको लगता है कि यस हमें सब कुछ क्लियर है। उसी तरीके से परफॉर्मा सेट करके मैंने बनाया है, तो थोड़ा सा ध्यान करके, थोड़ा सा ध्यान करोगे तो बात समझ में आ जाती है कि हम लोग क्या करना चाहते हैं, राइट। तो अच्छे से इसको भी पढ़ना, अच्छे से रिवाइज करना, ओके। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो। Bye, take care and thank you.